तो हेलो एवरीवन, MPPSC prelims जो आपके टेस्ट हो रहे हैं संडे के, तो उसमें हम लोग यूनिट वन का डिस्कशन जो आपका टेस्ट हुआ उसका डिस्कस कर, करते हैं कि किस किस टाइप के क्वेश्चंस को किस तरीके से सॉल्व करना चाहिए था। तो इसको स्टार्ट करते हैं आज से। और आज का जो क्वेश्चन है हमारा पहला कि गरीबा सिंह टेकाम का संबंध किस क्षेत्र से है। Gariba Singh Tekam is related to which which field? Freedom struggle, politics, literature and painting. अब जैसे कि देखिए कि ये क्वेश्चन प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज में देने का मोटिव इसलिए क्योंकि मध्य प्रदेश पीएससी ट्राइब से रिलेटेड क्वेश्चन कंटिन्यूअस पूछता है। तो यहां से अब जैसे ही आपने गरीबा सिंह टेकाम देखा तो आपको नाम देख के ही लग रहा है कि ये पक्का कोई ना कोई ट्राइबल पर्सनैलिटी है। और जैसे ही आपने देखा कि यह कोई ट्राइबल पर्सनैलिटी है तो अब हमको देखना है कि स्वतंत्र संग्राम से साहित्य में हमको इतनी ट्राइबल पर्सनैलिटीज नहीं दिखती, तो हो सकता है हम इसको स्किप कर सकते हैं। राजनीति को हम लोग स्किप कर सकते थे, हम फंसते थे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और आपका पेंटिंग में। तो इन दोनों में से आपको चुनना था और इसका जो करेक्ट आंसर था वो था पेंटिंग। जो गरीबा सिंह टेकाम जी जो है ये बेसिकली मध्य प्रदेश के डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट से आते हैं और ये पेंटिंग से एसोसिएटेड है। जैसे आपने एक नाम सुना होगा जनगढ़ कलाम, तो ये जो जनगढ़ कलाम जो पेंटिंग है, जो गोंडी चित्रकला है, बेसिकली उससे रिलेटेड है। तो ये भी याद रखिएगा कि ये किससे एसोसिएटेड है, गोंडी पेंटिंग से एसोसिएटेड है आपके कौन, गरीबा सिंह टेकाम। तो पहला क्वेश्चन का आंसर आपका ये रहा और दो तीन फैक्ट्स उसके बारे में एक्स्ट्रा जो हम लोगों ने यहाँ से देख लिए। ये उसका आपको <clears throat> यहाँ पर ये भी दे दिया है कि किसी को स्क्रीनशॉट लेके आराम से इनके बारे में थ्री मार्कर भी बनाना हो मेंस के या दूसरी चीजें, तो ये सारी चीजें भी मैंने यहाँ पर इसमें एडिशनल डिटेल्स में डलवा दी है, तो इसको भी आप देख लीजिएगा, आपके लिए हेल्पफुल रहेगा ये। नेक्स्ट जो चल रहा है हम लोग, थोड़ा सा क्वेश्चन टफ, बंसी कौल से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए कि जो आपके बंसी कौल जी जो है उनसे रिलेटेड कौन कौन से कथन है या संबंध है उनसे विचार कीजिए। और ये इंग्लिश में वो क्वेश्चन है कि consider the statements related to Bansi Kaul. Bansi Kaul से रिलेटेड जो स्टेटमेंट्स है उनको कंसीडर करिए। अब जैसे हम लोग कुछ देख लेते हैं, पहला स्टेटमेंट, इन्हें वर्ष 2014 में भारत सरकार का पद्म विभूषण मिला। चलो नहीं पता है तो मान लेते हैं कि यह हमारे पास ऑप्शन है। इन्हें संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार 1995 में मिला। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इन्हें कालिदास सम्मान से प्रदान किया गया है। अब जो थर्ड वाला है वो तो सही है, जो सेकंड वाला है वो भी सही है, लेकिन जो फर्स्ट वाला है वो गलत लग रहा है क्योंकि इनको पद्म विभूषण नहीं पद्म श्री मिला हुआ था। तो इसलिए टू और थ्री, और टू और थ्री हमें ऑप्शन में कहां दिख रहा है, टू और थ्री हमें ऑप्शन में सी दिख रहा है, तो इसका आंसर सी होगा। इन्हें मध्य प्रदेश, इन्हें नाटक अकेडमी अवार्ड 1995 और मध्य प्रदेश सरकार का कालिदास सम्मान भी मिला हुआ है, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर आपका सी होगा। याद रखिएगा इन्हें पद्म विभूषण नहीं पद्मश्री मिला था। ये उसका आपको डिस्क्रिप्शन यहां मिल जाएगा कि इन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार से नहीं बल्कि पद्मश्री पुरस्कार से 2014 में नवाजा गया था। 1995 में संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड और 2016-17 में कालिदास अकेडमी अवार्ड मिला था आपके कौन, बंशी कौल जी को। तो ये भी फैक्ट यहां से याद रखिएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, <clears throat> दिलीप सिंह भूरिया, दिलीप सिंह भूरिया किससे रिलेटेड है? दिलीप सिंह भूरिया जैसे हमने प्री में क्वेश्चन देखा, हमारे दिमाग में क्या आया एकदम से कि पॉलिटिकल पर्सनैलिटी है। तो जैसी ये चीज निकल के आई कि दिलीप सिंह भूरिया कौन है, पॉलिटिकल पर्सनैलिटी। अब पहला देखते हैं कि लोकसभा के उपाध्यक्ष नहीं पता, छोड़ देते हैं। छह बार लोकसभा में सांसद बने, अब ये तो क्लियर था दिमाग में कि लोकसभा सांसद रहे। पेसा कानून 1996 में महत्वपूर्ण योगदान, बिल्कुल सही बात है, आपने सुना होगा कि पेसा एक्ट 1994 में एक दिलीप सिंह भूरिया कमेटी बनी थी जिसके रिकमेंडेशन पे पेसा एक्ट 1996 में लाया गया, मतलब ये तो सही है। मध्य प्रदेश में तेंदुपत्ता नीति 1995 में आई थी, तो उस तेंदुपत्ता नीति बनाने में भी इनका महत्वपूर्ण योगदान था। तो हम सी और डी तो हमने क्लियर कर दिया, अब हमको इसमें समझना है। अब हम इंडियन पॉलिटी में हमने लोकसभा के डिप्टी स्पीकर्स पढ़े हैं और मध्य प्रदेश की पॉलिटी में पढ़े, तो हमें कभी इनका नाम नहीं दिखता कि ये लोकसभा के डिप्टी स्पीकर रहे हैं। तो हमारा आंसर बी भी सही है, सी भी सही है, डी भी, मतलब इसका करेक्ट जो असत्य है वो क्या है, ए है कि लो, ये लोकसभा के उपाध्यक्ष नहीं रहे। यही क्वेश्चन आपको इंग्लिश में भी यहाँ पर मिल जाएगा कि which statement is incorrect regarding Dilip Singh Bhuria, तो ये आपके यहाँ से ये भी मिल जाएंगे। तो he was the deputy speaker of Lok Sabha, तो ये गलत है, डिप्टी स्पीकर नहीं रहे लोकसभा के, लेकिन ये बाकी सारे पॉइंट यहाँ पे सही है। 1994 में आपकी पेसा एक्ट से रिलेटेड एक कमेटी बनी थी, उसके हेड थे, तेंदुपत्ता जो वो बनी थी उससे भी रिलेटेड ये है, तो इसको भी याद रखिएगा कि 1995 की जो तेंदुपत्ता पॉलिसी है उसमें भी इनका इंपॉर्टेंट रोल था। तो इसका आंसर आ गया ए। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सत्य है? <clears throat> Which of the following option is correct among following. तो जैसे ही हम लोग देखते हैं कि अपने पास ये आता है तो ऑप्शन में आपके पास कौन है, ऑप्शन में आपके पास दुर्गाबाई व्योम है, तीजन बाई है, भूरी बाई है और जोधैया बाई है। अब जैसे मैं मेरे दिमाग को थोड़ा सा रिलैक्स करने की कोशिश करता हूँ, प्रीलिम्स में बैठा हूं तो मैं तो मैं सोचूंगा कि पहले मैं इधर के ऑप्शन छुपा लूं, क्योंकि आप इधर देखोगे तो फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। खुद से पूछो कि दुर्गाबाई व्योम क्या करती है, तुम्हारे दिमाग में आएगा कि दुर्गाबाई व्योम तो डिगना चित्रकला से है, तीजन बाई कौन है तो आपको पता चलेगा पंडवानी से है, भूरी बाई कौन है तो आप बोलोगे पिथोरा पेंटिंग से है, जोधैया बाई कौन है तो जोधैया बाई जो आपकी बैगा पेंटिंग से है। तो जैसे ही आपसे यहां से देखोगे तो अब हम देखेंगे कि कौन सा विकल्प सत्य है, मतलब इसमें गलत है सारे, तो सत्य कौन सा है, तो सत्य हमको दिखता है कि तीजन बाई जो है ये पंडवानी से एसोसिएटेड है, याद रखिएगा, है ना, रहेगी इतनी बातें याद। तो आपकी तीजन बाई किससे रिलेटेड है, ये पंडवानी से एसोसिएटेड है। पद्मश्री पद्म विभूषण दोनों अवार्ड इनको मिले हुए हैं, ठीक। तो ये आपको यहां से उसका एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा कि दुर्गाबाई व्योम तो डिगना पेंटिंग से है, तीजन बाई आपकी पंडवानी से है, भूरी बाई आपकी पिथोरा पेंटिंग से है और जोधैया बाई आपकी बैगा पेंटिंग से है। तो ये आपके एक्सप्लेनेशन भी यहां से निकल के आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बत्तोबाई बत्तोबाई कौन? बेसिकली बत्तोबाई जो है वो मध्य प्रदेश के ग्वालियर की रहने वाली है और हाल फिलहाल में बड़ी फेमस हो चुकी है बत्तोबाई। तो बत्तोबाई किससे रिलेटेड है? तो जैसे ही बत्तोबाई का नाम आता है तो हमको याद रखना है कि बत्तोबाई जो है गुड़िया शिल्पकला से एसोसिएटेड है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गुड़िया शिल्पकला। बस ये एडिशनल फैक्ट में याद रखिएगा कि बत्तोबाई मध्य प्रदेश में किस शहर की रहने वाली है। तो Battobai basically comes from Gwalior district of Madhya Pradesh. तो एक और फैक्ट यहाँ से निकल के आता है और ये उनके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन और हमने बता दी, देख लीजिएगा आपके मेन्स में भी काम आ जाएगी। जनगढ़ कलाम नामक स्कूल के निर्माता कौन है? आप सभी को पता है कि एक आर्टिस्ट थे जिनका नाम था जनगढ़ सिंह श्याम, जो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट से रहने वाले थे? जनगढ़ सिंह श्याम जी मध्य प्रदेश के डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले थे। और इनकी डेथ कहाँ हो गई थी? जनगढ़ सिंह श्याम जी की डेथ हो गई थी जापान में। कब? साल 2001 में। तो इन्हीं जनगढ़ सिंह श्याम जी ने जो किससे एसोसिएटेड है, जो गोंडी पेंटिंग से एसोसिएटेड है, तो कौन सी पेंटिंग करते हैं? गोंडी पेंटिंग। तो ये जो इसका जो आंसर क्या जाएगा? जनगढ़ सिंह श्याम। जनगढ़ कलाम से कौन एसोसिएटेड है? जनगढ़ सिंह श्याम एसोसिएटेड है। इसका आंसर हो गया ए। ठीक, फिर नेक्स्ट चलते हैं आगे। ये उनके बारे में एक्सप्लेनेशन की जनगढ़ सिंह जो है कौन सी जाति से आते हैं? He belongs to Gond tribal group. कहाँ बर्थ हुआ अभी मैंने आपको बताया डिंडोरी। डेथ कहाँ हुई? जापान। और एक बहुत प्रमुख कृति है लैंडस्केप विथ स्पाइडर, ये वाली चीज यहां से इसमें याद रखिएगा। नेक्स्ट जो है कि टांट्या भील की समाधि कहाँ है? आपके और हमारे सभी के टांट्या मामा, जिनको रॉबिन हुड ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, तो जो टांट्या भील है उनकी समाधि जो आपको दिखती है पाताल पानी करके जो जगह है, कहाँ पर? आपके इंदौर डिस्ट्रिक्ट में। तो टांट्या मामा की समाधि कहाँ पर है? पाताल पानी इंदौर है। बस जल्दीबाजी मत करना ऑप्शन में खंडवा देख के, क्यों? क्योंकि खंडवा क्या है? खंडवा तो टांट्या मामा का बर्थ प्लेस है, याद रखिएगा। खंडवा क्या है? खंडवा बर्थ प्लेस है। और इनकी समाधि कहां पर है? समाधि आपको इंदौर में दिखाई देगी। तो इसका आंसर क्या जाएगा? इसका आंसर डी हो जाएगा। और बाकी टांट्या मामा के बारे में आपको मैक्सिमम चीजें पता है तो ज्यादा इसको नहीं स्ट्रेच करते यहां से। बाकी एक्सप्लेनेशन आपको यहां पर दे दिया गया है, वही कि निमाड़ के है, रॉबिनहुड कहा जाता था। एक और चीज याद रखिएगा कि इनको 1889 में इनकी डेथ हो जाती है। न्यूयॉर्क टाइम्स से खबर भी छपी है कि टांट्या इंडिया का रॉबिनहुड पकड़ा गया, ये सारी चीजें। और इनका एक और नाम है टुंडरा, टांटिया, अलग अलग नामों से इनको पुकारा जाता है। इंदौर के भंवरकुआ चौराहे का नाम चेंज करके जननायक टांट्या भील चौराहा कर दिया गया है, है ना। तो इस तरीके से आपको कुछ करंट के फैक्ट, पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम भी टांट्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। तो ये सभी फैक्ट्स यहाँ से याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। वर्ष 2022 से <clears throat> Madhya Pradesh राज्य स्तरीय आदिवासी जनजाति गौरव दिवस, है ना। अब जैसे यहां से तुमने ये चीज देखी कि जनजातीय गौरव दिवस, तो तुमको एग्जाम में प्रीलिम्स के पेपर में सबसे पहले ये याद होना चाहिए कि कब सेलिब्रेट करते हैं। तो तुमको तुरंत क्लियर होना चाहिए कि फिफ्टींथ ऑफ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है, है ना। और 2021 से हमने जनजाति गौरव दिवस सेलिब्रेट करना चालू किया है। अब यहां से तुरंत एक आपको एक फेस याद आएगा, इंडिया की जो प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू जी, तो जो इंडिया की जो प्रेसिडेंट है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, वो शहडोल आई थी और शहडोल में जो लालपुरा गांव है वहां पर इस बार सेलिब्रेट किया गया। तो इसका आंसर क्या होगा? शहडोल होगा। 15 नवंबर जो आपका बिरसा मुंडा जी की जो जयंती है उस पर मनाया जाता है। तो याद रखिएगा, तो आदिवासी जनजातीय समारोह का 15 नवंबर को शहडोल के लालपुरा में। ये आपको यहाँ से थोड़ा सा डिटेल और मिल जाएगी कि क्या-क्या चीजें एडिशनल में इंफॉर्मेशन है आपके पास कि 9 अगस्त को वर्ल्ड ट्राइबल डे, 2021 से हमने जनजाति गौरव दिवस सेलिब्रेट करना चालू किया। इस साल जनजाति गौरव दिवस में जो द्रौपदी मुर्मू है वो मध्य प्रदेश आई थी शहडोल के लालपुरा में और इसको सेलिब्रेट किया गया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, पन्ना स्थित कौन सा मंदिर रोमन वास्तुकला संबंधित है? पन्ना स्थित कौन सा मंदिर रोमन वास्तुकला से एसोसिएटेड है? अब सबसे पहले ये देखेंगे पन्ना का सबसे फेमस मंदिर कौन सा है, तो ऑप्शन सी और ऑप्शन डी जो आपको दिख रहा है वो पन्ना के सबसे फेमस टेम्पल है। एक तो बलदेव जी का मंदिर, बलराम जी का मंदिर, तो फेमस है बलदेव जी का टेम्पल। इसका आंसर भी यही है। ये रोमन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में बना हुआ है, कौन सा आपका बलदेव जी टेम्पल। तो बस इसमें इतना याद रखिएगा कि Baldev ji temple of Panna is constructed on the basis of Roman style of architecture. ठीक, फिर नेक्स्ट जा रहे हैं यहां से, बाकी उसके बारे में डिटेल देख लीजिएगा। नेक्स्ट जो है, जमुना देवी का संबंध में कौन सा कथन असत्य है, है ना, कि which of the following statement regarding Jamuna Devi is incorrect. ठीक, ये आपका इंग्लिश में मिल जाएगा आपको नेक्स्ट पैनल पे, और यहां पर आपको हिंदी में ही बताया। तो हम लोग पहले हिंदी जो है मान्य भाषा है इसमें देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश की एकमात्र आदिवासी महिला मुख्यमंत्री रही है। तो ये तो हम एग्जाम में ऐसे कर दिया करो कि ये तो गलत है, क्योंकि जमुना देवी तो आदिवासी उप मुख्यमंत्री रही है। ठीक, तो इसको देखेंगे। फिर मध्य प्रदेश विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष रही है, समझेंगे इसको। मध्य प्रदेश विधानसभा की पहली महिला नेता प्रतिपक्ष रही है, बिल्कुल ये सही है, बिल्कुल ये सही है, है ना। अब आप देखोगे उसने पूछा कौन सा कथन असत्य है, तो एक भी असत्य और दूसरा भी असत्य है, तो इसका आंसर वन और टू कहाँ है देखो, तो इसका आंसर क्या जाएगा ए, क्योंकि ये नेता प्रतिपक्ष भी रही है और लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा की मेंबर भी रही है ना। ये आदिवासी महिला मुख्यमंत्री नहीं रही, ये डिप्टी सीएम रही है मध्य प्रदेश की पहली। कहां से आती है जमुना जी? जमुना देवी जो है मध्य प्रदेश के धार डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है और इनको आप और मैं सभी प्रेम से क्या कहते हैं, इनको बुआ जी के नाम से भी पुकारा जाता है। तो ये भी फैक्ट यहां से याद रखना है। रहेगी बातें याद? तो ये आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में हो गया, इसका आंसर हो गया वन और टू, याद रखिएगा। ठीक, ये आपको एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा जमुना देवी के बारे में। नेक्स्ट चलते हैं, जनगढ़ सिंह श्याम जो प्रमुख जनजातीय व्यक्तित्व है, इनका संबंध किससे है? वापस से अभी ये क्वेश्चन को हम लोग करके आए। जनगढ़ कलाम मैंने आपको बताया था, उनके बारे में बताया भी था, तो आपने क्वेश्चन में ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है। MPPSC की भी ऐसी आदत है कि एक क्वेश्चन को दो दो बार अलग अलग तरीके से एक ही पेपर में पूछता है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आप तुरंत देख लोगे कि इसका आंसर पेंटिंग है। और फिर एक बार आपको बताता हूँ, जनगढ़ सिंह श्याम मध्य प्रदेश के कौन से जिले से, वो आप देख लीजिए डिंडोरी जिले से। ठीक, बाकी उनके बारे में फिर वही इंफॉर्मेशन सारी की सारी है ना। फिर एक और आप देखोगे मध्य प्रदेश में चरण पादुका घटना कब हुई?
आप सभी को पता है कि चरण पादुका इवेंट को मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग भी कहते हैं, जिसमें एक व्यक्ति थे जिनका नाम था कैप्टन फिशर। कैप्टन फिशर क्या करते हैं, 14 जनवरी 1931 को जो एक क्राउड है जो पीसफुल तरीके से असेंबल हुआ था उसके ऊपर ओपन फायर कर देते हैं, जिसमें हल्के कुर्मी, रामलाल कुर्मी, धर्मदास खैरवा जी जो है, ऐसे कई सारे जो शहीद, जो क्रांतिकारी थे वो शहीद हो जाते हैं। और इसी इवेंट को मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग या चरण पादुका भी कहते हैं। तो ये कब हुआ था? ये हुआ था 1931 और डेट अगर आप मुझसे पूछो तो इसकी डेट है क्या, 14 जनवरी। तो इसको याद रखिएगा 1931 14 जनवरी। और इसको मध्य प्रदेश का क्या कहते हैं, इसको मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग भी कहते हैं। तो ये भी चीज यहां से याद रखिएगा। किसने गोली चलवाई थी, तो उस व्यक्ति का नाम क्या था, फिशर। और ये जो सभा हो रही थी वो कौन सी नदी के किनारे पे हो रही थी, तो उस नदी का नाम था उर्मिल। उर्मिल डैम आपसे कभी कोई पूछे तो उर्मिल डैम कहां पर है, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में है। इसलिए चरण पादुका भी कौन से डिस्ट्रिक्ट में रहेगा, चरण पादुका भी आपको छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में मिलने वाला है, तो याद रखिएगा। ठीक, ये आपके पास डिटेल आ गई पूरी की पूरी। अगर आपको इसको आराम से शांति से डिटेल में पढ़ना है तो हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको लिए बाइलिंगुअल है, आपके यहाँ पर पूरी की पूरी मदद आपकी मैक्सिमम हो जाएगी। ये नीचे भी मैंने बता दिया कि इसको जलियांवाला बाग ऑफ मध्य प्रदेश कहा जाता है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर किस राजवंश के द्वारा बनवाए गए? खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर किस राजवंश के द्वारा बनवाए गए? ऑप्शन देखना ही नहीं है, ऑप्शन मत देखो, ऑप्शन पे हाथ रखे रहो, तुरंत आपका दिमाग क्लिक करेगा। खजुराहो मतलब चंदेल, कंफ्यूजन हो जा होता है जब ऑप्शन देखते हैं। तुरंत चंदेल क्लिक किया, तुरंत लोकेशन क्लिक हुई कि कहां बने हुए, खजुराहो के टेम्पल छतरपुर में बने हुए। तुरंत दूसरा पॉइंट क्लिक करेगा यूनेस्को साइट 1986, तो इसको याद रखिएगा कि इसको किसने, चंदेल शासकों ने बनवाया है। 1986 में इनको UNESCO world heritage site declare किया गया था। मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है, तो ये भी याद रखिएगा। और इन मंदिरों को दोबारा से रीडिस्कवर्ड किया था किसने, टी एस बर्ट करके एक इंजीनियर थे, उन्होंने रीडिस्कवर किया है। तो ये आपके तीन फैक्ट याद रखिएगा, कौन से टेम्पल, खजुराहो के मंदिर चंदेल शासकों के द्वारा बनवाए गए। आंसर करेक्ट है, आंसर इसका ए। आगे बढ़ते हैं, ये आपको डिटेल यहां मिल जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं, है ना, फिर यहां से चलते हैं, भारत के प्रथम स्वाधीनता संग्राम के एक प्रमुख सेना नायक तात्या टोपे को किस जगह फांसी दी गई, है ना। तो सिंपल सा है कि Tatya Tope hanged till death at which place of Madhya Pradesh. Option में है कानपुर, ग्वालियर, शिवपुरी, श्योपुर। अब सिंपल सी बात है कि मध्य प्रदेश में तीन ऑप्शन एमपी के हैं, मतलब एमपी के आसपास की बात हो रही होगी। और हम सभी को पता है कि 1859 में तात्या टोपे जी को फांसी दी गई थी, कहां पर, मध्य प्रदेश के शिवपुरी में। तो बस इसमें ज्यादा हमें दिमाग लगाना ही नहीं है, कहां, शिवपुरी। तो तात्या टोपे जी को फांसी कहां दी गई, तात्या टोपे जी को फांसी शिवपुरी में दी गई थी। कब दी गई थी, तो 1859 में दी गई थी। अगर आपसे कोई पूछे तात्या टोपे का ओरिजिनल नाम क्या है तो आपको पता होना चाहिए रामचंद्र पांडुरंग। इनका रियल नेम क्या है, real name was Ramchandra Pandurang. और ये पहले कौन थे, जो पेशवा नाना साहेब थे, उनके मिलिट्री कमांडर थे, जो आपके तात्या टोपे थे। याद रखिएगा, गोरिल्ला वॉर टैक्टिक्स किया करते थे, है ना। तो ये उनके बारे में आपको डिटेल एडिशनल जो इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, एटीन ऑफ अप्रैल 1859 को इनकी डेथ हुई, है ना, और सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। फिर जैसे सांची के स्तूप का निर्माण कहाँ और किसके द्वारा करवाया गया? The Sanchi stupa was constructed by which ruler at which place? बहुत बेसिक क्वेश्चन, जैसे सांची स्तूप नाम देखा ऑप्शन में तुरंत क्लिक होना चाहिए कि it was built by Mauryan ruler Ashoka at Raisen, है ना। तो बहुत सिंपल सा इसका आंसर है, it was built by Mauryan ruler Ashoka at Raisen. अब ऑप्शन में ढूंढते हैं कहाँ है ऐसा, तो जैसे ही हम ऑप्शन में ढूंढते हैं तो रायसेन जिले में राजा भोज के द्वारा बनवाया गया, बिल्कुल गलत। विदिशा जिले में सम्राट अशोक, सम्राट अशोक तो सही है लेकिन विदिशा गलत। रायसेन जिले में सम्राट अशोक द्वारा बनवाया गया, बिल्कुल सही। इसका आंसर होगा क्या? सी। जल्दीबाजी में जिन लोगों ने क्वेश्चन गलत किया होगा उनको ज्यादा से ज्यादा ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने की और अपना दिमाग ठंडा रखने की बहुत जरूरत है प्रीलिम्स में, अगर आपको प्री में आते हुए क्वेश्चन गलत नहीं करना है तो। ठीक, ध्यान से पढ़िए। जल्दीबाजी रायसेन जिला देख के बह गए कि बोले रायसेन, वो भी तो देखो दो है क्वेश्चन, तो दोनों को यहां से देखना है। रायसेन जिले में किसने? सम्राट अशोक के द्वारा, तो इसका आंसर हो गया सी। आगे चलते ज्यादा स्ट्रेस करेंगे, ठीक। सांची स्तूप के बारे में अगर कुछ इंफॉर्मेशन मैं आपको बताना चाहूं तो सांची स्तूप को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस कब मिला? 1989 में इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस दे दिया गया था, याद रखिएगा, है ना। ये एक काम की बात मुझे यहाँ से लगती है। और सारीपुत्र और महामोगलाना करके दो बुद्धिस्ट मॉन्क्स थे, उनके रेलिक्स यहाँ पर या अस्थियां इनकी यहाँ पर रखी हुई है, तो ये भी चीज यहाँ से याद रखिएगा। फिर अज-, अमझेरा रियासत का संबंध किस जिले में है, या Amjhera is associated with which district of Madhya Pradesh? Option में ढूंढते हैं अमझेरा कहाँ है। जैसे ही अमझेरा आया तो एक नाम याद आना चाहिए, कौन? राजा बख्तावर सिंह। किसका नाम याद आना चाहिए? राजा बख्तावर सिंह। जितना जैसे जैसे आपको एग्जाम में जैसी ये चीजें होगी ना कि अमझेरा पढ़ के बख्तावर सिंह याद आया, तुम्हारा कॉन्फिडेंस प्री के पेपर में उतना और बढ़ जाएगा कि चलो यार मेरे को तो आ रहा है, मेरे से ये भी बन गया कि मेरे को एकदम से अब तो मैं तोड़ लूंगा इस क्वेश्चन को, क्योंकि जैसे ही बख्तावर सिंह याद आ गए तो तुमको धार डिस्ट्रिक्ट अपने आप याद आ जाएगा और तुम्हारे पास आंसर इसका मिल जाएगा कि मध्य प्रदेश के धार डिस्ट्रिक्ट में अमझेरा है और अमझेरा के रूलर थे राजा बख्तावर सिंह, जिन्होंने 1857 के रिवोल्ट में पार्टिसिपेट किया था and he was hanged till death at Indore, है ना। तो ये भी याद रखिएगा कि इंदौर में इनको फांसी दे दी गई और इंदौर में इनको फांसी भी कहां दी गई थी? एमटीएच कंपाउंड जो आपके इंदौर रेलवे स्टेशन के जस्ट पीछे है, वहां पर इनको फांसी दी गई थी। तो ये थे वीर राजा बख्तावर सिंह जी, ये उनके बारे में आपसे कुछ डिटेल जो है यहाँ से दी गई है, जो आपको मेंस में 3 नंबर बना लो, आपके 3 मार्कर्स ही मिल रहा है आपको मेंस के यहाँ पे प्रीलिम्स के प्रिपरेशन के साथ, ठीक है। नेक्स्ट कि भारत के प्रमुख स्वतंत्रता संग्राम सेनानी चंद्रशेखर आजाद का जन्म कहाँ हुआ? Chandrashekhar Azad born at which place in Madhya Pradesh और वेयर? तो जैसे ही जब भी हम चंद्रशेखर आजाद जी की बात करते हैं तो हमें तुरंत क्लिक होता है कि जीरो फाइव धार, धार में तो नहीं हुए। अलीराजपुर, चलो सोचेंगे इसको। खरगोन नहीं, खंडवा नहीं। तुरंत यहाँ पे हमने क्यों, अब तुम बोलोगे कि आंसर तो पता ही था अलीराजपुर, चारों आंसर क्यों पढ़े? चारों ऑप्शन इसलिए पढ़े ताकि मुझे ऑप्शन में कहीं झाबुआ ना दिखे, ताकि मैं कंफ्यूज ना हूं। तो मुझे ऑप्शन में कहीं झाबुआ दिखा नहीं, मुझे दिख गया सीधे अलीराजपुर। तो मैंने आंसर क्या लगा दिया, 1906 अलीराजपुर। और इनकी समाधि आपको कहाँ मिलेगी? इनकी समाधि जो है एल्फ्रेड पार्क, जिसका नाम भी अब सरकार ने चेंज कर दिया है, जो कहाँ पर है, जो आपको मिलेगा प्रयागराज में या इलाहाबाद में हमको एल्फ्रेड पार्क मिलता है। तो ये चीज यहाँ से याद रखिएगा। ये आपके कौन है, चंद्रशेखर आजाद जी जो है। रहेगी इतनी बातें यार, चलिए आगे चलते हैं। ये उनके बारे में डिटेल। महाराजा छत्रसाल ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की, है ना, एट विच प्लेस या where did Maharaja Chhatrasal establish his capital? Panna, Satna, Maihar, Rewa, बताइए, है ना। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन। जैसे ही हम महाराजा छत्रसाल की बात करते हैं तो हमारे थॉट में आता है बुंदेलखंड। अब बुंदेलखंड देख रहे हैं तो बुंदेलखंड में तो मैहर भी नहीं आता, बुंदेलखंड में रीवा भी नहीं आता, बुंदेलखंड में सतना भी नहीं आता, बुंदेलखंड में आता है पन्ना। तो महाराजा छत्रसाल की कैपिटल क्या हो जाएगी? महाराजा छत्रसाल की कैपिटल हो जाएगी पन्ना। चारों ऑप्शन को एलिमिनेट करना भी सीखो और सही आंसर निकालना भी सीखो, आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा। ये आपको राजा छत्रसाल, राजा छत्रसाल जिनको हम लोग किस नाम से कहते थे? राजा छत्रसाल को हम लोग कहते थे बुंदेला केसरी। किस नाम से कहा गया है? इन्हें कहा गया है बुंदेला केसरी। और अगर मैं आपको एक और चीज बताऊं तो राजा छत्रसाल को एक और नाम से कहा गया है शिवाजी ऑफ बुंदेलखंड। क्या कहा गया है? शिवाजी ऑफ बुंदेलखंड। तो ये भी इनके बारे में यहां से याद रखिएगा। रहेगी इतनी बातें याद राजा छत्रसाल जी के बारे में, है ना। और एक बहुत ही फेमस इनके कोर्ट पोएट थे जिनका नाम क्या था? भूषण, जो इनके दरबार में बैठा करते थे, जिन्होंने छत्रसाल दशक करके भी किताब लिखी है। तो ये भी फैक्ट यहां से याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं, है ना। सो ठाकुर निरंजन सिंह किस क्षेत्र से संबंधित है? कठिन क्वेश्चन, टफ क्वेश्चन है, सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, है ना। कि ऑप्शन के अकॉर्डिंग कुछ तोड़ सकते हैं क्या? जैसे ही मुझे ठाकुर वर्ड दिखा तो मेरा मन हुआ कि बघेलखंड, बुंदेलखंड, महाकौशल, मालवा में हम इतना ये टाइटल यूज होते हुए नहीं देखते, है ना, होता भी है लेकिन इतना नहीं। तो मैं मालवा को अगर मेरे को तुक्का मारना है वहां पे तो मैं मालवा को स्किप कर दूंगा। अब मैं सोचूंगा इन तीन में से समझता हूँ। अब तीन में से ये है, अगर मुझे याद आ गया तो ठीक है, नहीं तो फिर कोई बात ही नहीं। और इसका आंसर बेसिकली क्या जाएगा? इसका आंसर जाएगा महाकौशल। तो ये जो आपके ठाकुर निरंजन सिंह थे, इन्होंने 1921 का जो आपका इंडिया नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है उसमें पार्टिसिपेट किया था, तो इसलिए इनको जाना जाता है। और इसके बाद आपका क्विट इंडिया मूवमेंट में भी पार्टिसिपेट किया था। मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट में इनका बर्थ हुआ था ठाकुर निरंजन सिंह का। तो ये उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं कि निम्नलिखित विकल्पों में से समाधियों के असत्य मिलान का चुनाव कीजिए, मतलब choose the mismatch pair for mausoleums from the following options, है ना। ऑप्शन में है शादत खां इंदौर, रघुनाथ शाह जबलपुर, अवंतीबाई बालपुर डिंडोरी, झलकारी बाई शिवपुरी। आप सभी को पता है कि शादत खां जी ने 1857 के रिवोल्ट में इंदौर में रिवोल्ट किया था, इनकी समाधि भी इंदौर में पीएससी के ऑफिस के सामने बनी हुई है। रघुनाथ शाह और शंकर शाह 1857 के रिवोल्ट में जबलपुर से पार्टिसिपेट किया था। अवंतीबाई बालपुर डिंडोरी की रहने वाली है, इन्होंने भी 1857 के रिवोल्ट में पार्टिसिपेट किया था। झलकारी बाई, झलकारी बाई रानी लक्ष्मीबाई की बॉडीगार्ड थी और झलकारी बाई की समाधि हमको कहाँ मिलती? ग्वालियर में। मतलब ये आंसर जो है गलत है और हमारा जो उसने क्वेश्चन क्या पूछा था इसमें से असत्य कौन सा है, तो इसका आंसर क्या हो गया? डी। झलकारी बाई की समाधि आपको कहाँ मिलेगी? The samadhi of Jhalkari Bai is situated in Gwalior and she was the bodyguard of Rani Lakshmi Bai. तो ये भी फैक्ट यहां से याद रखिएगा, ठीक रहेगी बातें याद। चलिए आगे चलते हैं। जैसे ही आगे गए तो नेक्स्ट क्या निकल के आया, 1857 की क्रांति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ या कब हुआ? ठीक, when was the Lakshmibai born who played an important role in the revolt of 1857। अब ये कठिन क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन देखो, अगर मैं आपसे बोलूँ ऐसे क्वेश्चन बहुत मुश्किल है एग्जाम में आना, दिए इसलिए आते हैं टू चेक योर टेम्परामेंट, कि आपका टेम्परामेंट एग्जाम में बैठने लायक है कि नहीं, घबरा तो नहीं जा रहे हो। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि 10 से 12 ऐसे क्वेश्चन रहेंगे, अपने आप को शांत रखना है, एकदम से याद आ गया तो ठीक है। अगर इसका ऑप्शन देखोगे तो नवंबर 1828 इसका आपका आंसर मिल जाएगा। रानी लक्ष्मीबाई का, जो कहाँ की रूलर थी, रानी लक्ष्मीबाई झांसी की रूलर थी। और अगर आपसे कोई पूछे रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ है, तो समाधि ऑफ रानी लक्ष्मीबाई जो है आपकी कहाँ मिलेगी आपको, ग्वालियर में सिचुएटेड है। The samadhi of Rani Lakshmibai situated at Gwalior. ठीक रहेगी इतनी बातें याद। तो ये आपके रानी लक्ष्मीबाई के बारे में डिटेल आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास जो आ रहा है, भोपाल में मिंटो हॉल का निर्माण किस शासक शासिका द्वारा करवाया गया है ना। मिंटो हॉल जो मध्य प्रदेश में पहले विधानसभा भी रही है, मिंटो हॉल का जैसे ही हमको आंसर दिखा तो मिंटो हॉल के बारे में ऐसा कहा जाता है जो जॉर्ज पंचम है उनके मुकुट के तरीके से इसका डिजाइन किया गया है। और मिंटो हॉल का अभी नाम भी चेंज हो गया है, कुशाभाऊ ठाकरे कन्वेंशन सेंटर कर दिया है एमपी गवर्नमेंट ने मिंटो हॉल का नाम चेंज करके। तो ये भी याद रखिएगा, इसको किसने बनवाया, इसको सुल्तान जहां बेगम ने बनवाया था, इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है, Kushabhau Thakre convention centre. Next question की तरफ चलते ही उसका एक्सप्लेनेशन आपको पूरा पूरा मिल जाएगा। आगे चलते, झंडा सत्याग्रह 1923 मध्य प्रदेश की किस स्थान पर हुआ? At which place Jhanda Satyagraha organise in Madhya Pradesh, है ना। जैसे ये क्वेश्चन दिखा तुरंत सबसे पहले 1923 जैसे देखा झंडा सत्याग्रह याद आया, सुभद्रा कुमारी चौहान याद आ गई, पंडित सुंदरदास याद आ गए, उनको 6 महीने की जेल हुई वो याद आ गया। और जैसे ही पंडित सुभद्रा कुमारी चौहान और ये सब याद आ गए तो हमको वो टाउन हॉल भी याद आएगा जिसमें जो वहाँ का कमिश्नर था हैमिल्टन, उसने जो तिरंगा है उसका अपमान किया था, फिर झंडा सत्याग्रह चालू किया गया था। तो आंसर आ जाएगा क्या, जबलपुर। इतनी इंफॉर्मेशन याद आ गई ना तुमको एग्जाम में, मतलब ये जबलपुर नहीं आएगा क्या फिर याद?
समझे कि नहीं समझे? क्वेश्चन से रिलेटेड सारे डायमेंशन दिमाग में तुरंत ले आया करो तो वो आंसर अपने आप आ जाएगा और ऑप्शन मत देखा करो पहले, ठीक, समझ में आ गए? तो इसका आंसर क्या जाएगा? इसका आंसर जाएगा आपका जबलपुर। ये आपकी डिटेल बाकी की जो पंडित सुंदरदास को छह महीने की जेल हुई थी, याद रखिएगा, झंडा सत्याग्रह में। छिग्गालाल जैन, माखन छिग्गालाल जो है सावनकर जो आपके जैन साहब है वो सब इसमें पार्टिसिपेट किए थे। इनमें से किस शासक ने ओरछा की स्थापना की? Which of the following ruler established the Orchha state? Raja Bharti Chand, Rudra Pratap Singh Bundela, Narendra Pratap Singh और राजा मानवेंद्र सिंह। बहुत इजी बेसिक सा क्वेश्चन, क्वेश्चन देख के आंसर बन जाना चाहिए था कि ओरछा तो कौन सी नदी के बैंक्स पे है? Orchha is situated on the banks of Betwa river. और ओरछा किसकी कैपिटल थी? ओरछा बुंदेलाओं की कैपिटल थी। ओरछा को कब सेटअप किया गया? 1531 में सेटअप किया। और वो किसने सेटअप किया? तो राजा रुद्र प्रताप सिंह बुंदेला जी ने सेटअप किया था। और धीरे धीरे बुंदेलाओं की कैपिटल गढ़ कुठार से कहां शिफ्ट हो गई? ओरछा शिफ्ट हो गई। वो किसने की? भारती चंद बुंदेला के समय वो शिफ्ट होती चलेगी। तो इस फैक्ट को भी यहां से थोड़ा सा याद रखना रहेगी इतनी बातें याद। तो इसका आंसर क्या हो गया? राजा रुद्र प्रताप सिंह बुंदेला 1531। ओरछा कौन सी नदी के बैंक्स पे है? तो ओरछा बेतवा नदी की बैंक्स पे है। बेतवा को मध्य प्रदेश की गंगा भी कहा जाता है on the basis of pollution. Next question की तरफ चलते हैं, डिटेल आपको यहां मिल जाएगा। आगे चलते हैं, अहिल्याबाई होलकर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, है ना। सिंपल सा इंग्लिश में भी देख लीजिए। Consider the following statement regarding Ahilyabai Holkar, है ना। अब हम देखते हैं और उसने हमसे क्या पूछा। अब जैसे ये क्वेश्चन आया तो यहां पर देखो सेलेक्ट द करेक्ट कोड, है ना। अब यहां से देखते हैं कि सही कूट का चयन कीजिए। अब अपन देखते हैं सबसे पहले, इनका जन्म 1725 में वर्तमान में अहमदनगर महाराष्ट्र में हुआ। बिल्कुल सही बात है। अहमदनगर के पास एक चोंडी गांव है, वहां अहिल्याबाई का जन्म 1725 में मानकोजी शिंदे के यहाँ हुआ था, है ना। फिर जैसे देखते हैं इनका विवाह खांडेराव होलकर से हुआ था, बिल्कुल सही बात है। मल्हारराव होलकर के पुत्र थे खांडेराव होलकर जी। इन्होंने महेश्वर को अपनी राजधानी बनाया, बिल्कुल सही बात है। 1767 में अहिल्याबाई होलकर ने महेश्वर को अपनी राजधानी बनाया। तीनों तो सही है, तो आंसर क्या हो गया? वन, टू और थ्री। दिमाग लगाना ही नहीं है। अहिल्याबाई को हम लोग एक और नाम से कहते हैं, किस नाम से कहते हैं? Ahilyabai is also known as Lokmata. तो ये भी फैक्ट यहां से याद रखिएगा। और बाकी अहिल्याबाई ने जो जो मंदिर बनवाए, कभी किसी दिन और ऑब्जेक्टिव में उसको देखेंगे, क्वेश्चन ज्यादा है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो ये आपका हो गया, इसका आंसर क्या जाएगा? One two three. She was born in 1725 at Ahmednagar, she was married to Khanderao Holkar, she made Maheshwar her capital. बिल्कुल तीनों सही है। आगे चलते हैं, ये आपको डिटेल मिल जाएगी। क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सिंधिया वंश से संबंधित नहीं है? Who among the following does not belongs to Scindia dynasty? Option है दौलत राव जी सिंधिया, राणोजी सिंधिया, अप्पा जी सिंधिया एंड जीवाजी राव सिंधिया। ये सारी चीजें आपको यहां से दिख रही है कि आप बताइए निम्नलिखित कौन सा वंश इससे संबंधित नहीं है। अब देखो दौलत राव सिंधिया तो रूलर थे, उज्जैन से कैपिटल शिफ्ट कर कहाँ लेके गए? ग्वालियर। राणोजी राव फाउंडर है, जीवाजी राव लास्ट रूलर है, अप्पा जी भोसले नहीं है। अप्पा जी का तो सरनेम ही भोसले है, तो ये सिंधिया कहाँ से होंगे? इन्होंने तो आज़ादी की लड़ाई पार्टिसिपेट भी किया था, तो याद रखिएगा अप्पा जी भोसले ऑफ नागपुर, तो ये सिंधिया वंश से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ज्यादा नहीं स्ट्रेच करेंगे, डिटेल देख लीजिएगा। वर्तमान भोपाल राज्य का संस्थापक, who is the considered as the founder of present Bhopal state. तो जैसे कि बात करते हैं, भोपाल को फाउंड किया था या भोजपुर शहर को राजा भोज ने, लेकिन यहाँ भोजपुर शहर की बात नहीं, भोपाल स्टेट की बात हो रही है। तो जैसी भोपाल स्टेट की बात होगी तो हमारे पास एक नाम है दोस्त मोहम्मद खान। दिमाग लगाना ही नहीं है, सीधा ऑप्शन ए लगा लेना है कि इनका आंसर क्या होगा, दोस्त मोहम्मद खान इसका आंसर होगा। ये चीज थोड़ा सा याद रखिएगा। रानी कमलापति के साथ धोखा करने के बाद दोस्त मोहम्मद खान ने भोपाल पे कब्जा कर लिया था। कौन था दोस्त मोहम्मद खान? तो ये एक पश्तून अफगान सोल्जर था। कौन था पहले? ये एक पश्तून अफगान सोल्जर था। किसकी आर्मी में? मुगलों की आर्मी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देख लीजिएगा। इनमें से असत्य विकल्प का चयन कीजिए। इनमें से असत्य विकल्प का चयन कीजिए। मंदसौर अभिलेख से रेशम बुनकरों की जानकारी प्राप्त होती है। तुमैन अभिलेख ग्वालियर जिले में स्थित है। एरण अभिलेख से भारत में हुणों के आक्रमण की जानकारी मिलती है। सूफिया अभिलेख से गुप्तवंश की जानकारी मिलती है। इंग्लिश वाले भी देख लीजिएगा। Choose the incorrect information. Information about the silk weavers is obtained from Mandsaur inscription. The Tumain inscription is located in Gwalior district. The Eran inscription gives information about the attack of Huns in India. और फिर एक और है, information about the Gupta dynasty is available for Supia, ये फ्रॉम सूपिया इंस्क्रिप्शन। अब देखते हैं, मंदसौर अभिलेख सिल्क वीवर्स का है, सही बात है, उसने हमसे बोला है असत्य चुनना है। तुमैन इंस्क्रिप्शन ग्वालियर में है क्या? थोड़ा सा डाउट आ गया तो इस पे बॉक्स लगा देंगे। एरण इंस्क्रिप्शन हुणों के बारे में जानकारी देता है, सागर में है, बिल्कुल सही बात है, इसकी बात कर लेंगे। सूपिया इंस्क्रिप्शन गुप्त वंश की जानकारी देता है, रीवा में है, बिल्कुल सही बात है। तो ये इतनी चीजें तो हमने आज पकड़ ली, रीवा देख लिया, सागर देख लिया, मंदसौर अभिलेख में रेशम बुनकरों की जानकारी देख ली। अब तुमैन इंस्क्रिप्शन तो दिक्कत कर गया और बिल्कुल दिक्कत करेगा। तुमैन इंस्क्रिप्शन इस मिला था हमें कहाँ? अशोकनगर जिले से, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। तो ये भी याद रखना है, ठीक। बाकी आपको कोर्ट में जाके इस क्वेश्चन को सही करवाना हो तो करवा सकते हो, क्योंकि तुमैन इंस्क्रिप्शन अभी ग्वालियर में रखा हुआ है। कहाँ पर? ग्वालियर का जो आर्कियोलॉजिकल म्यूजियम है वहां रखा हुआ है, लेकिन मिला कहाँ से था? अशोकनगर में मिला था, इसलिए इसका आंसर अशोकनगर होगा, याद रखिएगा, ये असत्य है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, ये डिटेल इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी।
अकबर के साथ युद्ध लड़ने वाली वीरांगना रानी दुर्गावती किस वंश की शासिका थी? Which dynasty ruler was the brave queen Durgavati who fought the battle with Akbar? तो रानी दुर्गावती कौन थी? रानी दुर्गावती जो है आपके संग्राम शाह जी जो थी उनकी बहू थी, है ना, और दलपत शाह की वाइफ थी। और संग्राम शाह जी और दलपत शाह जी कौन सी डायनेस्टी के थे? ये गोंडवाना डायनेस्टी के थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका गोंडवाना डायनेस्टी। और जो लड़ाई लड़ी गई थी रानी दुर्गावती और अकबर के बीच में, कब लड़ी गई थी? 1564 में इस लड़ाई को लड़ा गया था और इसमें रानी दुर्गावती शहीद हो जाती है। और उनकी समाधि कहां पर है? बरेला विलेज ऑफ जबलपुर। रानी दुर्गावती की समाधि कहां पर है? बरेला जबलपुर। ठीक रहेगी इतनी बातें याद, कहां पर? बरेला जबलपुर में इनकी समाधि है। और इन किस कौन से वंश की थी? गोंड वंश की थी। डिटेल आपको मिल गई। और थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि MPPSC 2023 prelims test series launch हो गई है। और इस टेस्ट सीरीज का जिसका हम लोग अभी ऑलरेडी डिस्कशन ही कर रहे हैं, उसके पहले टेस्ट का जो MPPSC का जो एमपी वाली यूनिट है उसका, तो आप ये टेस्ट सीरीज ऑफलाइन सेंटर पे भी आके दे सकते हो और ऑनलाइन भी ज्वाइन कर सकते हो। और बहुत ही मिनिमम फीस, जिसमें आपको भी दिख रहा है कि ये फीस कुछ भी नहीं है, जिसमें हम लोग इतने टेस्ट आपको ऑर्गेनाइज करवाएंगे। तो आप ये ज्वाइन करना चाहो तो बिल्कुल कर सकते हो, जिसमें आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस होंगे। ठीक, तो आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भीमबेटका की खोज किसने की थी? Who discovered Bhimbetka? Option जैसी जब मैं भीमबेटका सुनता हूं तो मुझे क्या याद आ जाता है? मुझे स्टोन एज की पेंटिंग्स याद आ जाती है। मुझे कौन याद आ जाता है? मुझे रायसेन जिला याद आ जाता है। मुझे कौन सी माउंटेन रेंजेस याद आती है? मुझे विंध्यन माउंटेन रेंजेस याद आती है। और जब मैं इतना याद करता हूँ तो मुझे एक और चीज़ याद आती है कि एक व्यक्ति था जो ट्रेन में खड़े हुए इन गुफाओं को देख रहा था और ट्रेन से कूद पड़ा और उसने गुफाओं को डिस्कवर किया, और उन व्यक्ति का नाम था डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर। तो इसका आंसर क्या होगा? विष्णु श्रीधर वाकणकर। और भीमबेटका को यूनेस्को साइट का स्टेटस है, आप सभी को पता है। और वो स्टेटस कब मिला था? वो स्टेटस मिला था साल 2003 में। तो बस इतनी चीजें यहां से इनके बारे में याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक। और एक दो फैक्ट यहाँ से आपको वाकणकर जी के बारे में मिल जाएगा कि महाराष्ट्र सरकार ने इनको पद्मश्री सम्मान दिया था 1975 में। उज्जैन के बेसिकली ये नीमच में इनका जन्म हुआ था। ये सारी चीजें आपको यहाँ से मिल जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं कि सही कूट का चयन कीजिए, select the correct code. Kaytha Ujjain, Navda Toli Narmadapura, Adamgarh Dewas, Hathnora Jabalpur. Basically कुछ जगह है, उनके नाम है, उसमें देखना था। कायथा उज्जैन में है, बिल्कुल सही बात है। नावदा टोली, नावदा टोली तो ये तो देखना पड़ेगा, है ना। और नर्मदापुरम में नहीं है, आदमगढ़ देवास में नहीं है, हथनौरा जबलपुर में नहीं है, क्योंकि नावदा टोली कहाँ है? नावदा टोली खरगोन में है। आदमगढ़ कहाँ है? नर्मदापुरम में है। हथनौरा कहाँ है? सीहोर में है। मतलब इसका आंसर क्या होगा? कायथा उज्जैन, इसका सही आंसर होगा। बाकी तो सारे गलत है। ठीक, नावदा टोली कहाँ है? नावदा टोली आपको कहाँ मिलेगा? नावदा टोली खरगोन में है। कौन सी नदी के बैंक्स पे? नर्मदा नदी के बैंक्स पे। आदमगढ़ कहाँ है? आदमगढ़ आपको मिलेगा नर्मदापुरम में। ठीक, नर्मदापुरम में मिलेगा, तो ये याद रखना। और हथनोरा कहाँ है? हथनोरा आपको सीहोर में मिलेगा, जहां पे होमो इरेक्टस मिला था उन्नीस में। तो ये चीज भी यहाँ से याद रखिएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कायथा उज्जैन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ये थोड़ा सा डिटेल देख लीजिएगा। और फिर उत्तरी अवंती जनपद की राजधानी क्या थी? What was the capital of northern Avanti Avanti जनपद। अब जैसे आपको पता है कि जब हम देखते हैं मध्य प्रदेश के दो हिस्सों में जब हम तोड़ने की कोशिश करते हैं तो ये आपका मालवा रीजन है, एक पोर्शन था नदन अवंती, एक पोर्शन था सदन अवंती। तो नदन अवंती कैपिटल क्या होती? सदन अवंती कैपिटल थी महिष्मती और नदन अवंती कैपिटल थी उज्जैनी। तो इसका आंसर क्या जाएगा? इसका आंसर जाएगा उज्जैनी। तो याद रखिएगा यहाँ से, तो एक चीज यहाँ से ये भी याद रखिएगा, ठीक रहेगी बात यार। तो उत्तरी अवंत जनपद क्या थी? उज्जैनी उसकी कैपिटल थी, याद रखिएगा। ये आपको डिटेल इंफॉर्मेशन यहाँ से मिल जाएगी। फिर नेक्स्ट आगे आ रहे हैं, कालिदास की रचना मालविका अग्निमित्रम से मध्य प्रदेश के किस वंश की जानकारी मिलती है? Information about which dynasty of Madhya Pradesh is given from Kalidas work Malavika Agnimitram. Malvika और अग्निमित्र की प्रेम कथा के बारे में जानकारी देता है ये। ऑप्शन देखोगे तो उलझ जाओगे। अब अग्निमित्र कौन सी डायनेस्टी का था? आप सभी को पता है कि शुंग रूलर था अग्निमित्र, तो मतलब कौन सी डायनेस्टी की जानकारी देगा? तो शुंगा डायनेस्टी की जानकारी देगा, याद रखिएगा। लेकिन तुम क्या जोश में आ जाते हो कि जैसी कालिदास दिखे तो बोले चंद्रगुप्त टू गुप्ता डायनेस्टी हो गया मेरा, यहीं तो काम डल जाएगा तुम्हारा। शांति रखना है वहां पे, पहले देख लेना है क्वेश्चन ने पूछा क्या है। उसने पूछा कि मालविका अग्निमित्रम, कालिदास जी भले गुप्ता पीरियड के, लेकिन मालविका अग्निमित्रम शुंग वंश की जानकारी देती है, तो इसको भी याद रखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन को शांत दिमाग से करना है। ये इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी सारी की सारी। ग्वालियर प्रशस्ति किस शासक से संबंधित है? ग्वालियर प्रशस्ति को आपके जो अलेक्जेंडर कनिंघम है उन्होंने डिस्कवर किया था, और ये हमें बेसिकली मिहिर कुल के बारे में या मिहिर भोज जिनको हम कहते हैं उनके बारे में भी इंफॉर्मेशन देती है। तो ये भी चीज यहाँ से याद रखिएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी। ज्यादा इसके बारे में बात अपन लोग नहीं करेंगे। ग्वालियर इंस्क्रिप्शन रिलेटेड टू मिहिर कुल, ये उनके बारे में आपको इंफॉर्मेशन भी मिल जाएगी। चलिए, निम्नलिखित में कौन सा शासक चंदेल वंश से संबंधित नहीं है? धंगदेव, गंडदेव, विद्याधर, वत्सराज। धंगदेव कौन थे? धंगदेव, धंगदेव चंदेल वंश के वो शासक थे जो बड़े प्रतापी राजा थे, जिन्होंने ग्वालियर वगैरह के ऊपर अटैक कर दिया था। विद्याधर चंदेल वंश के वो शासक थे जिन्होंने कंदरिया महादेव टेम्पल बनाया है ना। फिर आपके गंधदेव जो है, जो बड़ी प्रभावी रूलर थे। वत्सराज हमको याद नहीं आ रहा, मतलब आंसर क्या होगा? हमें क्या मतलब वत्सराज किससे, ये तीनों तो है ना, वत्सराज नहीं है, तो आंसर क्या जाएगा? आंसर इसका जाएगा डी। तो ये आपको यहाँ पर पूरी पूरी इंफॉर्मेशन निकल के आ गई। और जैसे कि यहाँ पर बता दिया कि वत्सराज जो है गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक थे, तो ये भी याद रखिएगा। और गुर्जर प्रतिहार वंश की कैपिटल क्या थी? ओरिजिनल के पहले इनकी कैपिटल उज्जैन हुआ करती थी, फिर बाद में इन्होंने अलग अलग जगह कैपिटल अपनी शिफ्ट की, और नागभट्ट फर्स्ट को इसका फाउंडर कहा जाता है गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी का। तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट जाते हैं, चंदेरी का नौखंडा महल किस राजा द्वारा बनवाया गया है? जैसे नौखंडा महल बोलता हूं तो मेरा दिमाग मेरे को सतखंडा की तरफ लिया था, और जैसे सतखंडा बोलता हूं तो वीर सिंह देव चला आता हूं।
लेकिन वीर सिंह देव ऑप्शन में है ही नहीं, तो मेरे को ये तो क्लियर हो गया कि वीर सतखंडा पैलेस की बात नहीं हुई, क्योंकि एग्जाम में जल्दीबाजी में नौ खंडा, सात खंडा, छह खंडा, आठ खंडा सब एक जैसे दिखते हैं वहां पर। तो थोड़ा सा दिमाग शांत करके पढ़ना कि कौन सा खंडा, इसको थोड़ा सा कोशिश करना कि बॉक्स में डाल लो या हल्का सा अंडरलाइन कर लो। नौखंडा महल किस राजा ने बनवाया है। अब जैसे ही हम चंदेरी की बात करते हैं तो हमको एक राजा दिखता है जिसका नाम है क्या, कीर्तिपाल। तो इसका आंसर क्या चले आएगा, कीर्तिपाल ने नौखंडा महल बनवाया है जो आपके चंदेरी में है। चंदेरी मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, जिनको नहीं पता हो उनके लिए कि चंदेरी मध्य प्रदेश के अशोकनगर डिस्ट्रिक्ट में है। इसी अशोकनगर में अभी एक इंस्क्रिप्शन भी मिला था हमको। कौन सा इंस्क्रिप्शन मिला था, इसी अशोकनगर में हमको तुमैन इंस्क्रिप्शन भी मिला था, ये भी याद रखिएगा। तो चंदेरी भी अशोकनगर में, तुमैन इंस्क्रिप्शन भी अशोकनगर में, और ये जो है आपकी कौन सी नदी यहाँ से पास में से निकल जाती है, तो बेतवा नदी यहाँ से पास में से निकल जाती है। तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। ग्वालियर में सिंधिया वंश के संस्थापक कौन थे? ग्वालियर के सिंधिया वंश के संस्थापक कौन थे? जब पेशवा बाजीराव वन ने मालवा को जीता था, है ना, और मालवा को जीतने के बाद उन्होंने होलकर, सिंधिया और पवार, इन तीन लोगों को जागीरें बांटी थी मालवा की। तो उन्होंने होलकरों की जो होलकर जागीर जो थी मल्हार राव होलकर को दी थी, फिर उज्जैन के आसपास के इलाके राणोजी राव सिंधिया को दिए थे। तो इसका आंसर क्या जाएगा, राणोजी राव सिंधिया। तो ये सिंपल सा हमको यहाँ से याद रखना है कि इसका आंसर क्या हो गया, राणोजी राव सिंधिया। लेकिन दौलत राव सिंधिया कौन है? दौलत राव सिंधिया वह व्यक्ति है जिन्होंने कैपिटल को उज्जैन से लेके कहाँ चले गए, ग्वालियर लेके चले गए। तो इस फैक्ट को भी थोड़ा सा याद रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, अगर आपको राणोजी राव के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो यहाँ से देख लीजिएगा। कालिदास सम्मान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, है ना, कि कालिदास जो सम्मान दिया जाता है उसमें से ये जो स्टेटमेंट्स है इस पे हमको विचार करना है, है ना। और जैसे जो हमारे इंग्लिश मीडियम वाले लोग हैं, consider the following statement regarding the Kalidas Samman. तो बेसिक आप देखोगे कि Kalidas Samman was established in the year 1980। The prize money in Kalidas Samman is 5 lakh. The honour given to 3 sectors. Hindi में भी देख लेते हैं। कालिदास सम्मान की स्थापना 1980 में हुई, बिल्कुल पता है। कालिदान तुलसी लता आ मिले इकबाल से, एक ट्रिक है याद कर लेना कि कालिदास, तुलसीदास, है ना, ये सब जो है 1980 में चालू हुए। तो कालिदास सम्मान की स्थापना वर्ष 1980 में हुई, बिल्कुल सही है। कालिदास सम्मान में पुरस्कार राशि 5 लाख रुपए दी जाती है, ये भी दोनों फैक्ट सही है। अब तीसरा फैक्ट उलझाएगा, यह सम्मान 3 क्षेत्रों में दिया जाता है। कालिदास सम्मान 3 क्षेत्रों में नहीं दिया जाता, ये 4 सेक्टर्स में दिया जाता है। तो इसका आंसर होगा क्या कि कौन सा कथन पे हमको विचार करना था कि कौन सा असत्य है। अब असत्य कौन सा है? असत्य केवल 3 है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ये और इसका आप जैसे ही आपने देखा कि इसका आंसर सी हो गया, तो फिर हम लोगों ने ये पढ़ लिया डिटेल। तो हमने डिटेल देखी तो हमने यहाँ से देखा कि ये कितने क्षेत्रों में दिया जाता है, 4 श्रेणियों में दिया जाता है, जिसमें आप देखोगे क्लास शास्त्रीय संगीत, शास्त्रीय काव्य, नाट्यशाला और रूप कलाओं के लिए। 1980 में स्टार्ट हुआ था, 5 लाख रुपए इसमें प्राइज मनी थी। निर्मल वर्मा सम्मान की कब स्टार्ट हुआ और किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो बहुत बेसिक, निर्मल वर्मा जी जो थे जर्नलिज्म से एसोसिएटेड थे, इसका आंसर हो जाएगा ए, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते, 2015 इसका आंसर हो जाएगा। तो ये आपके उनके बारे में इंफॉर्मेशन भी आपको मिल जाएगी, निर्मल वर्मा जी के बारे में पढ़ लीजिएगा। ठीक, मध्य प्रदेश में प्रभाष जोशी खेल रत्न। जैसे ही मैं प्रभाष जोशी खेल रत्न बोलता हूँ तो मेरे पास एक चीज़ निकल के आती है कि जो प्रभाष जोशी खेल रत्न है 2013 में मध्य प्रदेश सरकार ने स्टार्ट किया, ये मलखम के लिए दिया जाता है, 2 लाख रुपए इसमें प्राइज मनी दी जाती है। प्रभाष जोशी जी का जन्म सीहोर में हुआ था, प्रभाष जोशी जी जर्नलिस्ट थे। अब मैंने कुछ ऑप्शन नहीं देखा अभी, अब मैं देखूंगा ऑप्शन। अब जैसे ऑप्शन देखूंगा तो इसकी शुरुआत 2013 में की गई, बिल्कुल सही बात है, मैंने ये बात निकाल दी थी। यह पुरस्कार मलखम में दिया जाता है, मैंने ये भी बोला हाँ सही है। इस पुरस्कार की राशि 5 लाख रुपए है, मैंने अभी तुमसे क्या बोला, 2 लाख रुपए है, गलत। यह पुरस्कार 2013 में अजय वक्तारिया जी को मिला था पहला, ये भी सही बात है। मतलब इसमें जो सही आंसर क्या होगा, सी, मतलब सी वैसे गलत है लेकिन आंसर सही है, है ना, गलत होके भी सही है। तो इसमें प्राइज मनी कितनी है, प्राइज मनी 2 लाख रुपए है। और एक और चीज याद रखिएगा, हमारे जो प्रभाष जोशी जी है ये जर्नलिस्ट थे, ये मध्य प्रदेश के सीहोर के पास एक जगह पड़ती है आष्टा, वहां के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और ये आपको इंग्लिश में मिल जाता पूरा, choose the incorrect option regarding the Madhya Pradesh Prabhash Joshi Khel Ratna. ठीक, भोजपुर मंदिर मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Bhojpur temple is located in which district of Madhya Pradesh? बहुत बेसिक, बहुत सिंपल क्वेश्चन। और जैसे ही भोजपुर अभी मैंने समझाया था कि राजा भोज ने इसको बनवाया था, रायसेन जिले में है, कौन सी नदी के बैंक्स पे है? तो it is situated on the banks of Betwa river, है ना, तो बेतवा नदी के बैंक्स पे है, याद रखिएगा ये वाला फैक्ट। ठीक, इसका आंसर क्या हो गया, रायसेन, जिसको क्या कहा जाता है, सोमनाथ ऑफ ईस्ट। इस मंदिर को क्या कहा गया, मध्य भारत का सोमनाथ या पूर्व का सोमनाथ भी इसको कहा जाता है। तो ये भी फैक्ट हमको यहाँ से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। प्रसिद्ध खजुराहो मंदिर मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? बहुत सिंपल, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन कि प्रसिद्ध खजुराहो मंदिर मध्य प्रदेश के किस जिले में। अभी आपको चंदेल वंश बताया था, तब बताया था कि खजुराहो के मंदिर कहाँ है, खजुराहो के मंदिर छतरपुर में है। तो बहुत सिंपल, बहुत बेसिक, खजुराहो के मंदिर छतरपुर में है। वापस से एक बार सुन लो, खजुराहो को यूनेस्को साइट में कब शामिल किया गया, 1986 में। खजुराहो के टेम्पल किसने बनाए, चंदेला रूलर ने बनाए। खजुराहो का सबसे प्रसिद्ध मंदिर कौन सा है, वो आपका कंदरिया महादेव टेम्पल है। ठीक, खजुराहो के जो टेम्पल है किन किन धर्म से एसोसिएटेड है, तो ये आपको हिंदुज्म, जैनिज्म, वैष्णविज्म, शैविज्म सबसे एसोसिएटेड है। कौन सा गुप्तकालीन स्थापत्य कला मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है, मतलब गुप्ता पीरियड का इसमें से कौन सा आर्किटेक्चर मध्य प्रदेश में हमें नहीं मिलता।
अब आप देखिएगा, नाशना कुठार, नाशना कुठार जैसी बोला पन्ना, भूमरा शिव टेम्पल बोले सतना, भीमबेटका की गुफा है रायसेन, तिगवा का विष्णु मंदिर ये है आपका कहाँ पर, ये भी आपका कटनी जबलपुर के आसपास पड़ेगा। तो जब मैंने तीनों चारों साइड देखी तो मेरे को दिखा भीमबेटका, और भीमबेटका तो स्टोन एज का है, और हम किसकी बात कर रहे हैं, गुप्ता पीरियड की बात कर रहे हैं। तो इसका आंसर क्या चले आएगा, इसका आंसर भीमबेटका चले आएगा। नाशना कुठार टेम्पल कहाँ आपको मिलता है, नाशना कुठार टेम्पल आपको पन्ना मिलता है। भुमरा का टेम्पल आपको कहाँ मिलता है, सतना में मिलता है, और तिगवा विष्णु टेम्पल आपको कटनी के आसपास मिलते हैं। तो ये इतनी चीजें हमको यहाँ से याद रखना है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, ये वाला कि where is the tomb of Hoshang Shah located. Hoshang Shah का मकबरा मध्य प्रदेश में कहाँ है? होशंग शाह का मकबरा मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? Neemuch, Burhanpur, Mandu, Indore. The tomb of Hoshang Shah situated at which place? तो होशंग शाह का मकबरा जो है वो हमें कहाँ मिलता है? वो हमें मिलेगा मांडू में। इस चीज़ को यहाँ से थोड़ा सा याद रखिएगा। जो होशंग शाह जो रूलर थे गुरी डायनेस्टी के, उनका ये मकबरा था। रानी दुर्गावती की समाधि मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? अभी थोड़ी देर पहले बताया था, 1564 में रानी दुर्गावती और अकबर के बीच में युद्ध लड़ा गया। जबलपुर में इनकी समाधि है, और जबलपुर में भी एग्जैक्ट आप देखोगे तो एक गांव पड़ता है जिसका नाम है बरेला विलेज, तो बरेला विलेज में इनकी समाधि है। तो इसका आंसर क्या हो गया? जबलपुर हो गया। दिमाग नहीं लगाना है, आगे चलना है। ओरछा के किले का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया? तो जैसे मैं ओरछा देख रहा हूँ मुझे याद नहीं आ रहा, तो मैंने ऑलरेडी ओरछा आपको बता दिया था कि ओरछा किसने बनवाया, रुद्र प्रताप सिंह बुंदेला। आगे चलते हैं, ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? 48 का ए आंसर हो जाएगा। फिर 49, चंदेरी के किले के संबंध में असत्य विकल्प का चयन कीजिए। चंदेरी के किले के संबंध में असत्य विकल्प का चयन कीजिए। यह किला मध्य प्रदेश के अशोकनगर जिले में स्थित है, बिल्कुल सही बात है। यह किला चंबल नदी के किनारे स्थित है, थोड़ा सा समझना पड़ेगा इसको। इस किले का निर्माण कीर्तिपाल ने करवाया है, बिल्कुल सही है। इस किले में नौखंडा महल है, बिल्कुल सही है। ये किला बेसिकली बेतवा नदी के किनारे, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, है ना, क्योंकि ये चंबल के किनारे नहीं है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, है ना, ये इंग्लिश में आप देख लीजिएगा, पूरा बता दिया है। कर्मा नृत्य किस जाति से संबंधित है? कर्मा सैला सुआ सजनी गोंड, कर्मा सैला सुआ सजनी गोंड ट्राइबल ग्रुप, है ना। तो ऑप्शन में हमको क्या दिख गया है? गोंड दिख गया है। सहरिया लोग कौन सा डांस करते हैं? सहरिया लोग करते हैं दुलदुल घोड़ी। कौन सी घोड़ी? दुलदुल घोड़ी डांस कौन करते हैं? सहरिया करते हैं। जब हम कोरकू की बात कर देंगे तो हमारे कोरकू लोग क्या करते हैं? वो लोग खम्ब सॉन्ग करते हैं, तो ये भी चीज याद रखिएगा। फिर जब हम भारिया ट्राइब की बात करते हैं तो भारिया ट्राइब कौन सा करते हैं? भैड़म सैतम। कौन सा डांस करते हैं? Bhaidam Saitam dance form perform by Bharia tribal group. तो इसका आंसर क्या चला गया? गोंड। ठीक, फिर ये थोड़ा सा देख लीजिएगा, MPPSC की न्यू बैचेस लॉन्च हो गए हैं, 1 ईयर के, 3 ईयर के सारे, इनको एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से असत्य कूट का चयन कीजिए, मतलब select incorrect of the following, इनमें से कौन सा गलत है?
अब जैसे ही उसने बोला कि इनमें से कौन सा गलत है, तो हम लोग देखते हैं कोरकू जनजाति, चटकोरा नृत्य, भारिया जनजाति, भैड़म नृत्य, सहरिया जनजाति, दुलदुल घोड़ी। अभी पिछला वाला देखो, मैं तुमको इसलिए बोलता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन देखो ही मत। पिछले क्वेश्चन में अगर तुम जैसी कर्मा सैला सुआ सजनी वाले तुम चीज़ें याद कर लेते, अगला क्वेश्चन वैसे ही सॉल्व हो गया था कि कोरकू चटकोरा करती है, भारिया भैड़म करती है, सहरिया दुलदुल घोड़ी करती है, मुड़िया परदौनी करती है, नहीं करती। परधौनी डांस तो हमारे बैगा लोग करते हैं ना, परधौनी डांस कौन करता है? परधौनी डांस बैगा टाइप के लोग करते हैं। तो इसका आंसर क्या चले आएगा? इसका आंसर हो जाएगा डी। तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। अर्जुन सिंह धुर्वे को किस नृत्य हेतु वर्ष 2022 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? Arjun Singh Dhurve has been honoured with Padmashri in the year 2022, है ना। और जैसे ही अभी लास्ट क्वेश्चन में किया कि अर्जुन सिंह धुर्वे कौन सी ट्राइब से एसोसिएटेड है? Arjun Singh Dhurve associated with Baiga tribal group. कौन से ट्राइबल ग्रुप से? बैगा ट्राइबल ग्रुप से एसोसिएटेड है। और ये कौन से डांस करते हैं? परधौनी डांस करते हैं। तो ये भी चीज यहां से आपको याद रखना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। इसका आंसर आपको मैक्सिमम दिखाई देगा, तो इसको भी थोड़ा सा देख लीजिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। विश्व प्रसिद्ध आदिवासी चित्रकार पेमा फाल्या के संबंध में कुछ विचार है, उसको अपन देख लेते हैं। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इन्हें प्रतिष्ठित तुलसी सम्मान दिया गया। अलीराजपुर जिले के रहने वाले हैं। पेमा पात्या पिथौरा चित्रकला के श्रेष्ठ कलाकार है। अब देखिए इसमें वो पूछा है कि तीन चीज बताइए कि विश्व प्रसिद्ध आदिवासी चित्रकला के कथन पर विचार कीजिए। आराम से रुक के देखते हैं। उसमें हमसे क्या पूछा है? सही कूट क्या है? सही कूट क्या है? तो अब हमने इसको देखा, रुक गए कि हमें क्या क्या याद आ रहा है। तो हमें तो ये याद आ गया कि पिथौरा चित्रकला से संबंधित है। यह मध्य प्रदेश के अलीराजपुर जिले से है क्या? नहीं है। यह मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले से रिलेटेड है, है ना। और फिर इनको मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध जो है आपका कौन सा शिखर सम्मान मिला था। तो इसका आंसर बेसिकली क्या होगा? इसका आंसर केवल तीन सही होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। भाव सिंह मसराम का संबंध किस जनजातीय बोली या लिपि से है? क्वेश्चन क्या चला गया? भाव सिंह मसराम का संबंध किस जनजाति या किस बोली से है? तो भाव सिंह मसराम जी जो है बेसिकली मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले से आते हैं। कौन से जिले से आते हैं? मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले से आते हैं। और ये कौन सी ट्राइब को बिलोंग करते हैं? गोंड ट्राइबल ग्रुप को बिलोंग करते हैं। इसलिए इनकी जो बोली होगी वो कौन सी होगी? इनकी बोली होगी गोंडी। और ऑप्शन में क्या गोंडी है क्या? तो बिल्कुल ऑप्शन भी हमको दिख जाएगा गोंडी बोली। तो इसका आंसर क्या चला गया? भाव सिंह मसराम का संबंध गोंडी बोली से एसोसिएटेड है। इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। मध्य प्रदेश में कोरकू बोली मुख्यतः किन जिलों में बोली जाती है?
कोरकू कौन से जिलों में? अब कोरकू ट्राइबल ग्रुप कहाँ मिलता है? कोरकू मिलते हैं बैतूल में, है ना, और बैतूल के आसपास के इलाकों में। ऑप्शन में देखो बैतूल दिख रहा है क्या, तो हमको ऑप्शन नहीं दिख गया बैतूल, तो बिल्कुल हम इसका आंसर लगा देंगे कि इसका आंसर क्या होगा, नर्मदापुरम बैतूल। और कोरकू में अभी मैंने आपको बताया था कि कौन सा नृत्य करते हैं, चटकोरा डांस करते हैं। कोरकू आपका ढांडल डांस करते हैं। फिर जब हम देखते हैं कि कोरकू की सबकास्ट कौन सी है, तो पोथालिया, पोथारिया, दुलारिया, रूमा, मोवासी रूमा और बावरिया, ये कोरकू की कुछ सबकास्ट है, तो इसको भी याद रखिएगा। निम्नलिखित कौन बुंदेली बोली के प्रसिद्ध साहित्यकार है? बुंदेली बोली के प्रसिद्ध साहित्यकार कौन है? संत सिंगाजी निमाड़ी, है ना, इनमें से कोई नहीं, नहीं हो सकता। घाघ जो है वो भी कानपुर के आसपास के है। इसका आंसर चले आएगा क्या? ईशुरी। ईशुरी के लोकगीत या ईशुरी के जो हम देखते हैं फाग हमको दिखाई देते हैं, जिनको लोक कवि भी कहा जाता है, जिनका जन्म कहाँ हुआ था? ईशुरी का बर्थ जो हुआ था झांसी के पास एक मेंढकी करके गांव पड़ता है, वहां पर इनका बर्थ हुआ था। ईशुरी क्यों जाने जाते हैं? ईशुरी फाग गायन के लिए जाने जाते हैं, तो ये भी फैक्ट यहाँ से थोड़ा सा याद रखिएगा। इनमें से कौन सी बोली मुख्य रूप से मध्य प्रदेश की बोली नहीं है? बहुत बेसिक क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश का डायलेक्ट इसमें से कौन सा नहीं है। जैसे कि मैं ऑप्शन देख पा रहा हूं, बुंदेली, बघेली, निमाड़ी और मैथिली, है ना। बुंदेली मध्य प्रदेश के टीकमगढ़, छतरपुर, है ना। फिर बघेली रीवा सतना, फिर निमाड़ी आपका खंडवा खरगोन, मैथिली, मैथिली तो कोई क्षेत्र है ही नहीं एमपी में ना बोली जाती है, मैथिली तो बिहार के आसपास बोली जाती है। मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मैथिली। खत्म। ऑप्शंस देख, चारों ऑप्शन पढ़ना है, हमेशा याद रखिएगा। ब्रज बोली मध्य प्रदेश के किन जिलों में बोली जाती है? अब देखो ब्रज मतलब मथुरा के आसपास का इलाका, मथुरा के आसपास का इलाका मतलब मध्य प्रदेश का उत्तरी क्षेत्र की बात करेंगे। अब हम देखते हैं इसमें से मध्य प्रदेश का उत्तरी क्षेत्र कौन सा है। रीवा सतना तो ईस्टर्न बेल्ट है, तो ये तो यहाँ तो नहीं बोली जाती होगी, यहाँ बघेली बोली जाती। जबलपुर सागर भी ईस्टर्न बेल्ट है, यहाँ भी नहीं बोली जाती है, है ना, यहाँ सेंट्रल बेल्ट है। भोपाल रायसेन जो है सेंट्रल बेल्ट है। भिंड मुरैना बिल्कुल मध्य प्रदेश के नॉर्थ में है, आपके मथुरा से करीब है, तो ब्रज कहाँ बोली जाएगी? ब्रज बेसिकली भिंड मुरैना बोली जाएगी। कायलला कायलली बोलते रहते हैं, तो ये आपका कहाँ पर है? भिंड मुरैना वाला क्षेत्र है, तो इसको यहाँ से याद रखिएगा। फिर निम्नलिखित कौन से लेखक बुंदेली लेखक नहीं है? Which of the following writer is not a Bundeli writer? Gangadhar Vyas, Maharaj Vishwanath Singh, Padmakar और जगनीक। बताइए इसमें से कौन बुंदेली लेखक नहीं है? महाराजा विश्वनाथ सिंह, पद्माकर और जागनीक। जगनीक आपको पता है बुंदेलखंड के है, पद्माकर आपको पता है सागर के है। अब हमको ये देखना है कि महाराजा विश्वनाथ सिंह जो है वो कहाँ के? महाराजा विश्वनाथ सिंह तो बघेलखंड के थे, है ना। आनंद रघुनंदन करके नाटक लिखा है पहला इंदा हिंदी में, तो इसका आंसर क्या जाएगा? इसका आंसर चला जाएगा बी, तो महाराजा विश्वनाथ सिंह इसका आंसर होगा, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध, मध्य प्रदेश के किस संगीतकार का वास्तविक नाम राम तनु पांडे है?
रामतनु पांडे मतलब तानसेन। तो तानसेन का बर्थ कहाँ हुआ है? तानसेन का बर्थ हुआ है कहाँ पर? ग्वालियर में। और इनका मकबरा भी कहाँ पर है? जो वो है वो भी कहाँ पर आपको मिलेगा? ग्वालियर में। तानसेन किसके दरबार में रहते थे? तो रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में रहते थे। फिर किसके दरबार में चले गए? फिर अकबर के दरबार में चले गए। ये चीज याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग देख रहे हैं यहाँ से, है ना, उस्ताद अलाउद्दीन खां के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? उस्ताद अलाउद्दीन खां के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? इनका जन्म पूरी बंगाल के त्रिपुरा जिले में हुआ था, बिल्कुल सही। इन्होंने मैहर बैंड की स्थापना की, बिल्कुल सही। यह एक प्रसिद्ध सरोद वादक थे, बिल्कुल सही। इनका कर्मभूमि मध्य प्रदेश के खंडवा जिला रहा है, बिल्कुल गलत। इनका कर्मभूमि मध्य प्रदेश के खंडवा जिला रहा है, बिल्कुल गलत, क्योंकि इनकी कर्मभूमि तो थी मैहर, शारदा माता टेम्पल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, है ना। विच स्टेटमेंट इनकरेक्ट रिगार्डिंग उस्ताद अलाउद्दीन खां? तो जैसे ही हमने देखा इनकरेक्ट, तो he was born in Tripura district of East Bengal, बिल्कुल सही है, है ना। फाउंडर ऑफ मैहर बैंड बिल्कुल सही है, सरोद प्लेयर भी है, लेकिन ये खंडवा नहीं। इसका आंसर क्या जाएगा? सतना, मैहर। तो इसका आंसर क्या हो गया? डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से व्यक्ति और उनके जन्म स्थान के संबंध में सही विकल्प का चयन कीजिए। वाह यार, अच्छा क्वेश्चन है। तानसेन ग्वालियर अभी बताया, उस्ताद हाफिज अली खां मैहर, ठीक है, लता मंगेशकर जी मुंबई और पंडित कृष्ण राव शंकर। अब वो पूछा है उनके जन्म स्थान संबंध में सही विकल्प का चयन करिए, मतलब कौन सा सही है? किसी का जन्म स्थान भी सही नहीं है, सबके गलत दिए हुए, एक इंसान का सही है, तानसेन ग्वालियर, है ना। तो इसका आंसर क्या चले आएगा? इसका आंसर चले आएगा ए। इंदौर संगीत राजघराने का प्रवर्तक, who is considered as the originator और फाउंडर ऑफ इंदौर म्यूजिकल घराना। जैसे ही आपके पास ये क्वेश्चन आया, जैसे ही मैं इंदौर म्यूजिकल घराने की बात करता हूँ तो मेरे को तो जो याद आता है, मेरे को आता है सितार, कि सितार जो मेन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट वो व्यक्ति प्ले किया करता था, और उनकी याद में इंदौर में हर साल एक फेस्टिवल भी होता है जिसको मैं कहता हूँ उस्ताद आमिर खां फेस्टिवल। और अगर मेरे को इसमें आमिर खां कहीं दिख गया तो मैं तो वही आंसर लगाऊंगा। अब देखता हूँ अलाउद्दीन खां नहीं है, उस्ताद आमिर खां दिख गया, मुझे लग गया मेरा आंसर खत्म, उसके आगे देखने की जरूरत भी नहीं है, लेकिन देख लेंगे हाफिज खां और उस्ताद अमजद अली खां। तो इसका आंसर क्या हो गया? इसका आंसर हो गया बी। फिर क्वेश्चन नंबर 64, मध्य प्रदेश की चित्रकला का पितृपुरुष किसे कहा जाता है? मध्य प्रदेश की चित्रकला का पितृपुरुष किसे कहा जाता है? Father of painting in Madhya Pradesh. तो इसका आंसर जो आपको दिखेगा, देखो जयशंकर जोशी जी नहीं है, सैयद हैदर रजा जी नहीं है, डी डी देवलालीकर जी भी नहीं है, इसका आंसर जाएंगे विष्णु चिंचालीकर, क्योंकि इनको क्या कहा जाता था, इनको इसी नाम से तो कहा जाता था, विष्णु चिंचालकर जी को किस नाम से, इनको कहा जाता था गुरु जी के नाम से भी कहा जाता था। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। विष्णु चिंचालकर का संबंध, नेक्स्ट क्वेश्चन वहीं से उठा दिया, विष्णु चिंचालकर का संबंध किस क्षेत्र से है? अभी याद करके आए हैं, विष्णु चिंचालकर का संबंध चित्रकला से है, पेंटिंग से है, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। विष्णु चिंचालकर किससे एसोसिएटेड है? पेंटिंग से। तो फिर नेक्स्ट चले गए, Who among the following painters was not born in Madhya Pradesh? इनमें से किस जो चित्रकार है उसका जन्म मध्य प्रदेश में नहीं हुआ है, है ना। अब जैसे देखते हैं कि क्या पूछा उसने, नहीं हुआ है मतलब मध्य प्रदेश के बाहर हुआ है। तो देव कृष्ण शंकर जोशी का जन्म तो एमपी में हुआ है, एन एस बेंद्रे का इंदौर में हुआ है, सैयद हैदर रजा का मंडला में हुआ है, मकबूल फैदा मकबूल फिदा हुसैन का जन्म महाराष्ट्र के पंढरपुर में हुआ है। तो इनका जन्म कहाँ हुआ है? पंढरपुर, महाराष्ट्र। और एक और चीज याद रखिएगा कि इन्होंने इंडिया की सिटीजनशिप छोड़ के कतर की सिटीजनशिप ले ली थी, तो ये भी एक चीज यहाँ से याद रखिएगा। और फिर इनकी जो डेथ है वो कहाँ हुई है? मकबूल फिदा हुसैन की जो मृत्यु हुई है वो लंदन में हुई है। और सूरज का सातवां घोड़ा इनकी सबसे फेमस पेंटिंग है। मध्य प्रदेश के संबंध में लोक चित्रकला पर प्रकाश डालिए, डाल लेते हैं। उपरोक्त कथन में से सही कूट का चयन कीजिए। सुरैती मध्य प्रदेश में होती है, बिल्कुल। चौक चित्रकला मध्य प्रदेश में होती है। कोहबर मध्य प्रदेश में होती है। पूथी चित्रकला मध्य प्रदेश में नहीं होती। इसका आंसर जाएगा केवल वन, टू और थ्री, तो इसका आंसर हो गया सी। ठीक, अब गंगूबाई किस आदिवासी चित्रकला से एसोसिएटेड है? ठीक, तो जल्दी जल्दी इसका आंसर बता दीजिएगा।
है। तो जैसे ही अगर हम लोग इसमें देख रहे हैं तो इसका आंसर गोंडी, बैगा और ये। अब एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें हमें तुक्का मारने की कंडीशन प्री में जा सकती है, क्योंकि मैक्सिमम MPPSC किताबों में नहीं है, इसलिए आप अपने नोट्स में इसको ऐड ऑन कर लेना। इसका आंसर बेसिकली क्या आएगा, इसका आंसर भीली पेंटिंग यहाँ से चले आएगा। कौन सी शिल्पकला मध्य प्रदेश में पाई जाती है? दीपा, गुड़िया, काष्ठ शिल्पकला। और मध्य प्रदेश में काष्ठ भी पाई जाती है, गुड़िया भी पाई जाती है, दीपा भी पाई जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। निम्नलिखित में से किस रंगकर्मी का जन्म वर्तमान मध्य प्रदेश में हुआ है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस रंगकर्मी का जन्म वर्तमान मध्य प्रदेश में हुआ था। अब देखो थोड़ा सा इसको समझते हैं। बंसी कौल, बंशी कौल का जन्म कहाँ हुआ है? बंशी कौल का जन्म आप अगर सब सभी को पता हो तो ये कश्मीरी पंडित हैं, इनका जन्म जो है कश्मीर में हुआ है, ठीक। फिर हबीब तनवीर जी का जन्म जो हुआ है, हबीब तनवीर जी का जन्म रायपुर में हुआ है। बीवी कारंत जी का जन्म भी मध्य प्रदेश में नहीं हुआ है, लेकिन बाबा डीके जी का जो जन्म है वो मध्य प्रदेश के नीमच में हुआ है। तो इसमें अब हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश के किस रंगकर्मी का जन्म वर्तमान मध्य प्रदेश में हुआ है। तो इसका आंसर क्या जाएगा? बाबा डीके का जन्म मध्य प्रदेश में हुआ है, इसका आंसर हो जाएगा सी। बस। निम्नलिखित किस मेले का आयोजन जाम नदी के तट पर किया जाता है? अभी परसों के दिन ही पोला का त्योहार था और पोला के त्योहार में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। जाम नदी जो मध्य प्रदेश की एक रिवर आपने सुना होगा, वर्धा नदी, जो वर्धा मध्य प्रदेश के मुल्ताई से निकलती है और फिर महाराष्ट्र जाती है और प्राणहिता मिलके गोदावरी में जाती है। तो इसी वर्धा नदी की एक ट्रिब्यूटरी है या सहायक नदी है जाम नदी, और इसी जाम नदी के बैंक्स पे हर साल गोटमार मेला होता है, है ना। कहाँ पर? छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। और जल्दी पांढुर्ना जिला बन जाएगा तो फिर हम इसको पांढुर्ना जिला कहेंगे। तो गोटमार मेले का आयोजन जाम नदी के बैंक्स पे होता है, जहां दो ग्रुप एक दूसरे को पत्थर मारते हैं, है ना। तो इसको भी याद रखिएगा 71 में। तो 71 का आंसर क्या हो जाएगा? सी। तेजा जी का मेला आपका गुना, पीर बुधान का मेला आपका शिवपुरी, कालू जी महाराज का मेला आपका जो खरगोन में है, ये आपके कुछ मेले यहाँ पर होते हैं। धामोनी उर्स का आयोजन प्रतिवर्ष मध्य प्रदेश में कहाँ किया जाता है? धामोनी उर्स, सिंपल सा ऑप्शन देख के जैसे धामोनी उर्स बोला तुरंत क्लिक कर गया क्या? सागर। तो इसका आंसर क्या आएगा? मध्य प्रदेश का सागर। तो 72 का चला गया आंसर क्या? ए। धामोनी उर्स कहाँ होगा? सागर। निम्नलिखित में से स्थान व उनके आयोजन स्थान का कौन सा मिलान सुमेलित कीजिए। जैसे आप देख रहे हो कि नांद चांद का मेला छतरपुर, फिर जैसे आप देख रहे हो राम पयाली का मेला छिंदवाड़ा, फिर आप देख रहे हो इसमें कि बाणगंगा का सतना, जागेश्वर नाथ का मेला दमोह, और फिर यहीं से आप देखोगे तो आपको यहाँ से क्या दिख रहा है, कौन सा सही होगा, तो जल्दी बताइए।
जल्दी बताइए इसका आंसर। 73 में जैसे आप देखोगे तो 73 में आपको दिख रहा है कि ये सारे जो मेले उसने बोला है सुमेलित कीजिए। कौन सा सुमेलित मिलान है? तो जागेश्वर नाथ का मेला जो है वो आपके दमोह में लगता है। तो बस इसको यहाँ से याद रखना, 73 का आंसर सी हो जाएगा। आगे चलते हैं, असत्य कूट का चयन करना है। संत सिंगा जी के बारे में आपको यहाँ से बताना है संत सिंगा जी का मेला कहाँ लगता है, तो आप बताओगे संत सिंगा जी का मेला पुनासा खंडवा में लगता है। नवग्रह का मेला आपका खरगोन में लगता है। मठार देव का मेला आपका सारणी बैतूल में लगता है। और हीरा भूमिया का मेला आपका ग्वालियर में लगता है। और कई लोग कई किताबों में उसको गुना भी लिखा हुआ है, लेकिन अगर आप कभी न्यूज़पेपर्स की कटिंग्स के थ्रू देखोगे तो आपको दिखेगा कि हीरा भूमिया का मेला जो है वो आपको ग्वालियर के आसपास के क्षेत्रों में इसकी न्यूज़ ज़्यादा मिलेगी, तो इसको भी यहाँ से याद रखिएगा। संत सिंगा जी का मेला सही है, नवग्रह का मेला सही है, मठार देव का मेला सही है। इसका आंसर क्या होगा? हीरा भूमिया का मेला, क्योंकि हीरा भूमिया का मेला कहाँ लगता है? हीरा भूमिया का मेला आपका ग्वालियर में लगता है। तो बस इसका आंसर यही आएगा, हीरा भूमिया का मेला कहाँ? ग्वालियर। और कुछ किताबों में लिखा रहता है इसको क्या, गुना भी लिखा रहता है, तो इस फैक्ट को भी यहाँ से याद रखिएगा। ठीक, फिर जैसे देख रहे हैं भगोरिया पर्व का आयोजन मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में होता है? भगोरिया, भगोरिया बेसिकली आपकी कौन सा ट्राइबल ग्रुप करते हैं? भगोरिया आपका भील ट्राइबल ग्रुप करते हैं, पहली चीज। दूसरी बात है कि भगोरिया कहाँ होता है? भगोरिया हमारा वेस्टर्न मध्य प्रदेश में होता है। वेस्टर्न मध्य प्रदेश मतलब मालवा रीजन में होता है। फिर एक और चीज यहाँ से कि भगोरिया कब होता है? भगोरिया होली के समय होता है। तो अब ये जो भगोरिया फेस्टिवल है वेस्टर्न मध्य प्रदेश में होता है, मतलब वेस्टर्न मध्य प्रदेश में एमपी का मालवा रीजन आता है। तो सीधा सिंपल सा आंसर क्या चला गया? मालवा रीजन। और इसको क्या कहते हैं? प्रणय फेस्टिवल, या इसको क्या बोलते हैं? फेस्टिवल ऑफ लव के नाम से भी इसको जाना जाता है। चलिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कर लेते हैं। गणगौर उत्सव मध्य प्रदेश के निमाड़ एवं मालवा क्षेत्र में मनाया जाता है, बिल्कुल सही बात है। मड़ई उत्सव मध्य प्रदेश के दक्षिणी आदिवासी जिले सतपुड़ा क्षेत्र में मनाया जाता है। मड़ई बेसिकली गोंड ट्राइबल ग्रुप का एक फेस्टिवल है जो गोंड ट्राइब मनाती है। तो इसका आंसर दोनों ही सही है, गणगौर वाला भी और मड़ई वाला भी, तो दोनों इसका आंसर ए और बी दोनों सही माने जाएंगे। ठीक, तो याद रखिएगा इसमें मड़ई बेसिकली कभी कोई आपसे पूछे तो मड़ई जो है गोंड ट्राइबल ग्रुप सेलिब्रेट करता है। गणगौर निमाड़ और मालवा का सबसे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जिसमें पार्वती और धनियार जी की पूजा होती है, तो इसको भी यहाँ से थोड़ा याद रखिएगा। ठीक, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जा रहे हैं। महामृत्युंजय मेले का आयोजन प्रतिवर्ष मध्य प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? महामृत्युंजय मेले का आयोजन प्रतिवर्ष किस जिले में किया जाता है? अब जैसे महामृत्युंजय मेला देखा हमने, लोकेशन देखी, कि महामृत्युंजय का मेला मध्य प्रदेश में कौन से जिले में हो रहा है। सबसे पहले हम देखेंगे कि महामृत्युंजय मेला कब लगता है, तो महाशिवरात्रि के समय लगता है। और ये महामृत्युंजय का कहीं मंदिर भी है क्या, तो हमको पता चलेगा बिल्कुल है। और वो मंदिर कहाँ पर है, रीवा में है, इसलिए इसका आंसर क्या जाएगा, इसका आंसर चले आएगा सी। तो 77 का आंसर क्या चला गया, सी। फिर जैसे आप देखोगे कौन सा लोकनृत्य बुंदेलखंड से संबंधित है, इनमें से कौन सा लोकनृत्य बुंदेलखंड संबंधित है। जैसे कि आप ऑप्शन वाइज देखोगे तो मटकी कहाँ पे होता है, मटकी होता है मालवा में। काठी कहाँ होता है, काठी होता है निमाड़ में। फेफरिया कहाँ होता है, फेफरिया भी होता है निमाड़ में। अब एक बचा जो है राई, तो आंसर क्या जाएगा, राई। तो राई कहाँ होता है, राई मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड में होता है। बाकी मटकी मालवा, काठी निमाड़ और फेफरिया आपका निमाड़ में। ठीक, काठी जब होता है तो काठी काठी में जो मुख्य नृत्य हो, नृत्य होता है उसको क्या कहता है, इसको राजुलिया कहा जाता है। और राई डांस जो कम्युनिटी करती है उसको बेड़िया कम्युनिटी कहते हैं। कौन सी कम्युनिटी करती है राई डांस? राई डांस जो आपकी बेड़िया कम्युनिटी करती है, जो महिला इस डांस को परफॉर्म की करती है उसको क्या कहा जाता है, उसको बेढ़नी के नाम से कहा जाता है। तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जा रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोक नाट्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक लोक नाट्य नहीं है, मतलब कौन सा इसमें ड्रामा नहीं है। अब अपने को निकालना है। जिंदबा, जिंदबा को हम लोग क्या बोलते हैं, बहलोल, है ना। और ये बहलोल कहाँ होता है, जिंदबा या बहलोल शादियों के मौके पे कहाँ होता है, बघेलखंड वाले इलाकों में होता है। स्वांग, स्वांग बेसिकली क्या है, स्वांग के तो नाम से हमको दिख रहा है, स्वांग मतलब होता है नाटक, ये होता है मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड रीजन में। तीसरा, तीसरा होता है गम्मत। गम्मत कहाँ होता है, गम्मत होता है निमाड़ क्षेत्र में, और निमाड़ क्षेत्र में होता है तो ये कब होता है, नवरात्रि के समय होता है। ये भी एक फोक थिएटर है, है ना, जिसमें डांसिंग सिंगिंग दोनों परफॉर्म होती है। मतलब इसका आंसर क्या चला गया, घड़लिया चला गया। तो 79 का आंसर क्या हो गया, 79 का आंसर हो गया डी। निम्नलिखित में से कौन सी रचना सुभद्रा कुमारी चौहान की नहीं है? सुभद्रा कुमारी चौहान जिनका जन्म कहाँ हुआ है, सुभद्रा कुमारी चौहान जी का जन्म हुआ है कहाँ पर, आपके प्रयागराज में इनका बर्थ हुआ है। खंडवा डिस्ट्रिक्ट के ठाकुर लक्ष्मण सिंह चौहान जी से इनकी शादी हुई है। फिर उसके बाद इन्होंने किसमें पार्टिसिपेट किया है, इन्होंने पार्टिसिपेट किया है किसमें, झंडा सत्याग्रह में इन्होंने पार्टिसिपेट किया है। फिर उसके बाद यहाँ से एक और चीज देखोगे तो ये जो आपकी सुभद्रा कुमारी चौहान जी जो है कौन से रस में लिखा करती है, तो वीर रस में लिखा करती थी। ठीक, उसके अलावा आप देखोगे तो अब आपको एडिशनल फैक्ट देखना है कि सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना, तो सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना जब हम बोलते हैं कि बचपन, सीधे साधे चित्र, सभा के खेल, बिखरे मोती, है ना, उन्मादनी, खिलौने वाला। अब देखते हैं वीरों का कैसा बसंत, तो झांसी की रानी तो है, बिल्कुल सही बात है, बिखरे मोती भी है, गीत फरोश सोचना पड़ेगा, वीरों का कैसा हो बसंत बहुत फेमस पोएम है, मेरे ख्याल से एमपी बोर्ड के बच्चे जो होंगे, जो देख रहे होंगे, उन्होंने इसको पढ़ा होगा कभी ना कभी। इसका आंसर जाएगा सी, इसका आंसर क्या जाएगा सी, गीत फरोश, क्योंकि गीत फरोश किसने लिखा है, गीत फरोश लिखी हुई है भवानी प्रसाद मिश्र जी ने। किसने लिखी है, भवानी प्रसाद मिश्र के द्वारा लिखी गई है। और ये जो गीत फरोश वाले भवानी प्रसाद मिश्र है, इनका जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था नर्मदापुरम जिले में। कौन से जिले में? इनका बर्थ हुआ था नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में। तो ये भी आपको यहाँ से थोड़ा सा याद रखिएगा कि गीत फरोश किसने लिखा है, भवानी प्रसाद मिश्र ने लिखी है। नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में इनका जन्म हुआ था। और इनकी एक और दो तीन किताबें आप देखोगे तो इनकी दो तीन किताबें हैं, टस की आग है ना, ये कोहरे मेरे है, और फिर एक और है सतपुड़ा के घने जंगल। ये सारी किताबें आपको किसकी दिखाई देती है? ये किताबें आपको आपके इनकी दिखाई दे रही है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जा रहे हैं कि एक भारतीय आत्मा के नाम से किस महापुरुष को जाना जाता है। क्वेश्चन क्या आया कि एक भारतीय आत्मा के नाम से या which personality of MP is famously known as एक भारतीय आत्मा। तो जैसी मैंने क्वेश्चन देखा, मैंने केशवदास के तरफ गया तो केशवदास जी तो कठिन काव्य के प्रेत हैं। मैं हरिशंकर परसाई जी के बारे में गया तो मेरे को इनके बारे में ऐसा कुछ भी नहीं मिला। माखनलाल चतुर्वेदी के पास गया तो मैं तुरंत मैंने अपना आंसर पकड़ लिया कि इसका आंसर तो बिल्कुल सही है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर श्री माखनलाल चतुर्वेदी जी होंगे, जिनको एक भारतीय आत्मा के नाम से कहा जाता था। और ये इनका बर्थ कहाँ हुआ था? तो माखनलाल चतुर्वेदी का जी का जन्म जो है वो मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखाई देता है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? Narmadapuram district of MP. और फिर एक और फैक्ट यहाँ से दिखाई देते हैं, माखनलाल चतुर्वेदी की जो फेमस बुक है वो कौन सी है? पुष्प की अभिलाषा। He wrote the famous book Pushp ki Abhilasha in Bilaspur jail during the freedom struggle movement of India. तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा, पुष्प की अभिलाषा किसने लिखी है? माखनलाल चतुर्वेदी जी ने। इनको एक भारतीय आत्मा भी कहते हैं। ये इतनी चीजें याद रहेगी, ठीक। फिर आगे चलते हैं तो नेक्स्ट यहाँ से क्या देख रहे हैं, कवि प्रदीप का वास्तविक नाम क्या था? कवि प्रदीप का रियल नेम क्या है? रामचंद्र नारायण द्विवेदी, प्रदीप चतुर्वेदी, द्वारकादास, नंदलाल वाजपेयी। बहुत सिंपल, कवि प्रदीप कहाँ के हैं? कवि प्रदीप जी का जन्म उज्जैन में हुआ, पहला फैक्ट। कवि प्रदीप बॉर्न एट उज्जैन। फिर दूसरा फैक्ट याद रखिएगा कि आपने सुना होगा ए मेरे वतन के लोगों, है ना, ये गीत लता मंगेशकर जी गाती थी। तो ये जो लिखा है वो इन्होंने ही लिखा है, कवि प्रदीप ने। उज्जैन के पास एक जगह पड़ती है बड़नगर, वहां पर इनका बर्थ हुआ था। और कवि प्रदीप जी का जो रियल नेम था वो क्या था? वो था रामचंद्र नारायण द्विवेदी। रियल नेम क्या है? रामचंद्र नारायण द्विवेदी। इस फैक्ट को भी थोड़ा सा याद रखिएगा। कवि बिहारी का संबंध इसमें से किस स्टेट से है? बताइएगा कि बिहारी जो थे उनका संबंध मध्य प्रदेश के किस स्टेट से है। तो जल्दी यहाँ से इसका आंसर बता दीजिए। ऑप्शन में मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है और उत्तराखंड है। जो भी आपको स्टेट दिख रहे हैं तो क्या लिखता है आपको, इनका जन्म कहाँ हुआ था, <coughs> है ना।
जल्दी। अब देखो इसमें एक दो चीज है बेसिक बेसिक सी, इसमें ऐसे आपको चीज दिखेगी कि मध्य प्रदेश का क्वेश्चन है, MPPSC का पेपर है, और MPPSC के पेपर में हमें दिख रहा है कि मध्य प्रदेश ऑप्शन में है। कवि बिहारी की जब भी मैं बात करता हूं तो एक ऐसे व्यक्ति जिनका बर्थ कहाँ हुआ है, मध्य प्रदेश के ग्वालियर में हुआ है। दूसरी बात है, इन्होंने सतसई करके इनकी एक बहुत ही प्रसिद्ध रचना है, कभी आपको नहीं याद आए तो याद रखिएगा, सतसई लिखा है इन्होंने, किसने? कवि प्रदीप ने। तो ये ये सॉरी कवि बिहारी ने। तो इनका जो जन्म स्थान है वो कहाँ है? मध्य प्रदेश का ग्वालियर है। तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। फिर महाकवि कालिदास के संबंध में कौन सा विकल्प सत्य है, बताइए कि इनमें से कौन सा विकल्प सत्य है। पढ़िए एक बार सभी क्वेश्चंस को या सभी ऑप्शंस को। कुमार संभवम, रघुवंशम इनके खंड काव्य है। महाकवि कालिदास को भारत का मिल्टन कहा जाता है, बिल्कुल सही है। मेघदूत और ऋतु संहारम का कालिदास द्वारा रचित महाकाव्य, ये भी बिल्कुल सही लग रहा है। ये चंद्रगुप्त द्वितीय के समकालीन थे, ये भी सही लग रहा है, है ना। तो अब यहां से देखते हैं कि हमें कौन सा सत्य दिख रहा है। तो सत्य की जब हम तलाश में गए तो हमने बोला कि इसका तो सत्य अभी तो कुछ भी नहीं दिख रहा, क्योंकि मिल्टन तो मैंने बोल दिया अभी तुमको कंफ्यूज करने के लिए, बिल्कुल सही है। मिल्टन तो भवभूति को कहते हैं, मिल्टन भवभूति को कहते हैं। कुमार संभव और रघुवंशम खंड काव्य नहीं है। पहली बात, मेघदूत और ऋतु संहारम कालिदास के महाकाव्य नहीं है, इसमें छोटी छोटी रचना है। खंड काव्य महाकाव्य में अंतर आपको पता होगा कि महाकाव्य एक व्यक्ति के बचपन से लेकर जीवन के अंत तक जो लिखा जाता है उसको महाकाव्य बोलते हैं। खंड काव्य उसके जीवन की एक छोटी सी जो हिस्सा है उसको लिखते हैं, उसको खंड काव्य कहते हैं। अब मेघदूतम क्या है? मेघदूतम एक छोटी सी कहानी है यक्ष और यक्षिणी की, उसको महाकाव्य आप कैसे कह सकते हो? ऋतु संहारम को आप कैसे कह सकते हो? और कुमार संभवम और रघुवंशम ये पूरी जीवनी लिखी हुई है, तो ये महाकाव्य का हिस्सा कहलाएंगे, ये इसमें कहाँ जाएंगे? और ये एक और जो ये भारत का मिल्टन कह रहे हैं भवभूति को, जबकि कालिदास जी को क्या कहा जाता है? शेक्सपियर। अब बचा ऑप्शन डी, ये चंद्रगुप्त सेकंड के दरबारी कवि थे, तो बिल्कुल हम सही कहते हैं कि इसका आंसर डी ही सही है, ये चंद्रगुप्त सेकंड के दरबारी कवि थे। ठीक रहेगी इतनी बातें याद, तो इस फैक्ट को भी थोड़ा सा यहां से याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? माखनलाल चतुर्वेदी, युगचरण समर्पण, सुभद्रा कुमारी चौहान, त्रिधारा और मुकुल, शरद जोशी जी तट की खोज, और फिर यहीं से देखोगे भवानी प्रसाद मिश्र गीत फरोज, सतपुड़ा के घने जंगल। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले कुछ कुछ बुक्स बताई थी, तो आप देखो माखनलाल चतुर्वेदी ने युगचरण और समर्पण, सुभद्रा कुमारी चौहान त्रिधारा और मुकुल, शरद जोशी जी तट की खोज और उर्मिला। इसका आंसर है सी, क्योंकि तट की खोज हरिशंकर परसाई की किताब है, याद रखिएगा किसकी? हरिशंकर परसाई की। और जो उर्मिला है वो आपके ये शाजापुर में किनका जन्म हुआ था, बालकृष्ण शर्मा नवीन, उनकी किताबें हैं। तो तट की खोज किसकी है? हरिशंकर परसाई की।
और ये किसकी है? बाल कृष्ण शर्मा नवीन की किताब है उर्मिला। बाकी सभी आंसर आपके सही है, तो इसका आंसर क्या जाएगा? सी जाएगा। फिर अपलक कुमकुम रश्मि रेखा उर्मिला के रचनाकार, अभी जैसे जस्ट अभी बताया कि उर्मिला, उर्मिला मतलब बालकृष्ण शर्मा नवीन है ना, और बालकृष्ण शर्मा नवीन का बर्थ कहाँ हुआ? बालकृष्ण शर्मा नवीन का बर्थ मध्य प्रदेश के शाजापुर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। इनकी प्रसिद्ध रचना है अपलक, कुमकुम, रश्मि रेखा, उर्मिला, क्वासी, प्राणार्पण, हम विषपाई जन्म के, ये सभी बुक्स जो है किसकी है आपकी, जो सभी बुक्स है आपकी बालकृष्ण शर्मा नवीन जी की, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। इसका आंसर चले आएगा बी। निम्नलिखित में से किस साहित्यकार का जन्म नर्मदापुरम में नहीं हुआ है? निम्नलिखित में से किस साहित्यकार का जन्म नर्मदापुरम में नहीं हुआ? नर्मदापुरम मतलब पुराना नाम होशंगाबाद, नर्मदापुरम का नाम होशंगा, होशंगाबाद से नर्मदापुरा नाम कब हुआ? 7 फरवरी 2022 को। कब? सेवन्थ ऑफ फेब 2022 को मध्य प्रदेश सरकार ने होशंगाबाद का नाम चेंज करके नर्मदापुरम कर दिया, शहर का, जिले का। संभाग का नाम तो 2008 में बदल दिया गया था। तो अब वो पूछ रहा है कि इसी नर्मदापुरम में किसका जन्म नहीं हुआ? हरिशंकर परसाई का जन्म कहाँ हुआ? इटारसी के पास एक जामनी गांव पड़ता है, वहां हुआ। और इटारसी कहाँ आता है? नर्मदापुरम में। ऑप्शन ए सही है। भवानी प्रसाद मिश्र, भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म कहाँ हुआ? भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म टिगरिया विलेज जो होशंगाबाद जिले में आता है, नर्मदापुरम में आता है। शिवमंगल सिंह सुमन नहीं पता मुझे, लेकिन माखनलाल चतुर्वेदी मुझे जरूर पता है कि बाबई जो है जिसका नाम माखन नगर है, ये कहाँ है? नर्मदापुरम में है। तो जैसे ही मैं देखूंगा तो शिवमंगल सिंह सुमन मुझे जैसे ही याद आएंगे तो मुझे याद आएंगे इनका जन्म तो उत्तर प्रदेश में हुआ था। तो इसका आंसर क्या चले आएगा? इसका आंसर चले आएगा सी चले जाएगा। बाकी हरिशंकर परसाई, भवानी प्रसाद मिश्र और माखनलाल चतुर्वेदी, ये तीनों व्यक्तियों का जन्म मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में हुआ है। तीरे तीरे नर्मदा और सौंदर्य नदी नर्मदा और नर्मदा तुम कितनी सुंदर हो, वह ये वह व्यक्ति जिन्होंने नर्मदा की अपने जीवन में दो बार परिक्रमा की और जो खंड परिक्रमा की है, जिनको नर्मदा पुरुष भी कहा जाता है। और तीरे तीरे नर्मदा, नर्मदा तुम कितनी सुंदर हो, सौंदर्य नदी नर्मदा नामक किताबें लिखी है। और व्यक्ति कौन है? अमृतलाल वेगड़, जो मध्य प्रदेश के जबलपुर के रहने वाले थे। तो याद रखिएगा, तो आपके कौन है? अमृतलाल वेगड़ जी। इसका आंसर चला गया बी। चलते हैं आगे। चित्रकूट मध्य प्रदेश का एक प्रमुख धार्मिक पर्यटन स्थल है, इसके संबंध में असत्य विकल्प चयन कीजिए। Chitrakoot is a major religious tourist destination of Madhya Pradesh, choose the incorrect option regarding it. यह सतना जिले में स्थित है, बिल्कुल सही है। राज्य सरकार ने इसे पवित्र स्थल दर्जा दिया है, बिल्कुल सही है। बंदर कुदनी नामक पर्यटक स्थल चित्रकूट में स्थित है, समझेंगे इसको बाद में। सीताकुंड, रामघाट, भरतकूप चित्रकूट में स्थित है। अब वो हमसे पूछ रहा है कि असत्य इसमें से गलत कौन सा है। और जैसे ही मैंने बंदर कुदनी देखा तो मेरा मन हो गया भेड़ाघाट जाने का। और बंदर कुदनी कहां पर है? बंदर कुदनी तो भेड़ाघाट जबलपुर में है। इसका आंसर क्या हो जाएगा भैया? इसका आंसर हो जाएगा सी। तो 89 का आंसर क्या चला गया? 89 का आंसर चला गया सी। फिर नशना कुठार और चौमुखनाथ नाम के से प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में है? कौन सा? नचना कुठार और चौमुखनाथ के नाम से प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित है? सतना, पन्ना, श्योपुर और शिवपुरी। जल्दी बताइए, है ना। जैसे ही हमने नचना कुठार और चौमुखनाथ मंदिर का नाम सुना तो मुझे एक डायनेस्टी याद आ गई। उस डायनेस्टी का नाम क्या था? गुप्ता डायनेस्टी। कौन सी डायनेस्टी? गुप्ता डायनेस्टी के नाम से हम उसको कहते हैं। और ये जो नाचना कुठार चौमुखनाथ जो है ये मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखता है, तो इसको भी यहाँ से थोड़ा सा याद रखिएगा। ठीक, जहाज महल, हिंडोला महल, रूपमती महल, अशरफी महल मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के मांडू जिले में है। और मांडू कौन से जिले में आता है? मांडू धार जिले में आता है, याद रखिएगा। इसी के अलावा अगर मैं आपको एक दो साइट और बताऊं तो लोहानी की गुफा भी आपको कहाँ दिखेगी? मांडू में ही दिखेगी, लोहानी केव्स, तो ये भी याद रखिएगा यहाँ से। चलिए आगे चलते हैं। मध्य प्रदेश के किस किले को भारत का जिब्राल्टर कहते हैं? मध्य प्रदेश के किस किले को भारत का जिब्राल्टर कहा जाता है? जब अंग्रेज भारत आए थे ब्रिटिशर्स, तो उन्होंने जब इंडिया के ग्वालियर के किले को देखा था तो उन्होंने बोला था ये तो जिब्राल्टर है, तो ब्रिटिशर्स के द्वारा ग्वालियर के किले को जिब्राल्टर कहा गया। और बाबर ने ग्वालियर के किले को क्या कहा था? भारतीय किलों का मोती कहा गया था। किसके द्वारा? बाबर के द्वारा। और जिब्राल्टर किसने बोला? ब्रिटिशर्स ने। ग्वालियर के किले में आपको कौन कौन से दरवाजे मिलेंगे? ग्वालियर किले में आपको हाथीपौड़ दरवाजा मिलेगा, उरवई दरवाजा मिलेगा, आलमगीर दरवाजा मिलेगा। इसी ग्वालियर किले के जो कॉम्प्लेक्स है उसमें आपको सास बहू का मंदिर, तेली का मंदिर और आपका जो है राजा मान सिंह की जो बिल्डिंग है वो भी दिखाई देगा, मान सिंह पैलेस जिसको हम कहते हैं। सूरज कुंड और आपका गुरुद्वारा दाता बंदी छोड़ वो भी ग्वालियर के किले में सिचुएटेड है, तो ये भी चीज़ याद रखिएगा। और सिद्धांचल जैन टेम्पल केव्स भी ग्वालियर किले के पास में है, तो इतनी चीज़ें हमको याद रखना है। चलिए, अमरकंटक में को निम्न में से अन्य किस नाम से जाना जाता है? अमरकंटक को निम्न में से अन्य किस नाम से जाना जाता है? तीर्थराज, सतपुड़ा की रानी, देवभूमि, मध्य भारत का स्विट्जरलैंड। मध्य भारत का स्विट्जरलैंड तो अपने सागर को कहते हैं, तो हटाई दो। सतपुड़ा की रानी पंचमढ़ी को कहते हैं, देवभूमि उत्तराखंड को कहते हैं, तीर्थराज कहेंगे इसको अमरकंटक को। तो आंसर ये क्या चला गया 93 का ए। फिर चले गए 94, तेली के मंदिर के संदर्भ में कौन कौन सा विकल्प असत्य है? Which of the following options is incorrect concerning the Teli temple? यह मंदिर ग्वालियर किले में स्थित है, यह मंदिर द्रविड़ शैली से निर्मित है, इस मंदिर का निर्माण गुर्जर शासक मिहिर भोज के द्वारा शासनकाल में किया गया, यह मंदिर भगवान सूर्य को समर्पित है। उसने पूछा है असत्य, तेली का मंदिर तो भगवान विष्णु को समर्पित है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। यह मंदिर ग्वालियर किले में है, बिल्कुल सही है, द्रविड़ शैली से बना है, बिल्कुल सही है, गुर्जर शासक जो है मिहिर भोज ने बनवाया है, वो भी सही है, तो ये भी आपको याद रखना है, है ना। गुर्जर प्रतिहार शासक जो थे मिहिर भोज, उनके टाइम पे बना है। और यह मंदिर भगवान सूर्य को समर्पित है, ऐसा नहीं है, यह भगवान विष्णु को समर्पित टेम्पल है, तो याद रखिएगा कौन सा टेम्पल, विष्णु टेम्पल है। ठीक, चले गए। ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग मध्य प्रदेश में कहाँ है? ममलेश्वर मतलब क्या?
आपके ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग को हम लोग क्या कहते हैं? ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग को हम लोग ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग भी कहते हैं। ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग बेसिकली कहां पर है, एक चीज याद रखिएगा, कौन सा? ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग को हम लोग क्या कहते हैं? ममलेश्वर कहते हैं। ओमकारेश्वर मध्य प्रदेश में कहां पर है? ओमकारेश्वर मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ पर मध्य प्रदेश क्या बना रही है? यहाँ पर मध्य प्रदेश एकात्म धाम बना रही है, तो ये भी चीज याद रखिएगा। और यहीं पर ओमकारेश्वर डैम भी आपको दिखता है। इसका पुराना नाम क्या है? इसको हम लोग मानधाता के नाम से भी कहते हैं। किस नाम से कहते हैं? इसे हम लोग मानधाता के नाम से भी कहते हैं। तो इसका आंसर क्या चले आएगा? इसका आंसर चले आएगा खंडवा। और ये कौन सी नदी के बैंक्स पे है? तो ये आपकी नर्मदा नदी के बैंक्स पे है। तो ये भी चीज यहां से याद रखिएगा। फिर जैसे आगे है, धार्मिक नगरी ओरछा के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए कि ओरछा बेतवा नदी के तट पर है, बिल्कुल सही बात है। राजा राम मंदिर ओरछा में स्थित है, बिल्कुल सही बात है, है ना। और ओरछा की स्थापना बुंदेला शासक रुद्र प्रताप सिंह बुंदेला ने की है, यह भी सही बात है। ओरछा में स्थित जहांगीर महल का निर्माण वीर सिंह बुंदेला ने किया है, यह भी बिल्कुल सही बात है। ओरछा टीकमगढ़ जिले में है, भैया बिल्कुल गलत बात है, ओरछा तो निवाड़ी जिले में है, है ना। तो जैसी हमने ये बात बोली, हमने आंसर ढूंढ लिया कि पांचवा जिसमें नहीं होगा। आप देखो पांचवा जिसमें इसको हटा दो, पांचवा इसमें इसको हटा दो, इसमें वन नहीं है इसको हटा दो, वन टू थ्री फोर, इसका आंसर क्या हो गया? इसका आंसर हो गया बी। ओरछा कहाँ है? ओरछा तो आपके निवाड़ी जिले में है। चलिए, निम्नलिखित में से सत्य कथन है ना, जो सत्य कथन है उसके बारे में जानकारी दीजिए। मध्य भारत का सोमनाथ भोजपुर के शिव मंदिर को कहा जाता है, रायसेन। मध्य भारत में ज्योतिर्लिंग की कुल संख्या है तीन। फिर सर्वोदय जैन मंदिर ग्वालियर किले में स्थित है और हांडी को पर्यटन स्थल जबलपुर में स्थित है। अब मुझे तो पता है भैया हांडी को तो पचमढ़ी में है, हांडी को कहाँ है? पचमढ़ी में है। अब मुझे ये पता है कि सोमनाथ किसको कहा जाता है? भोजपुर टेम्पल कहा जाता है। तो मैंने क्वेश्चन तो यहाँ से पकड़ लिया। मुझे पता है मध्य प्रदेश में कितनी ज्योतिर्लिंग है, मध्य प्रदेश में दो ज्योतिर्लिंग है। ये चीज नर्मदापुरम में है, है ना, पचमढ़ी में। सर्वोदय जैन मंदिर ग्वालियर में नहीं है। इसका आंसर क्या जाएगा? इसका आंसर जाएगा ए। इसका आंसर 97 का आंसर क्या चला गया? ए। निम्नलिखित कौन सा प्रसिद्ध धार्मिक और पर्यटक स्थल बौद्ध धर्म से संबंधित है? इनमें से कौन सा साइट बौद्धिज्म से एसोसिएटेड है? तो बिल्कुल पकड़ लेंगे उदयगिरी। उदयगिरी तो किससे एसोसिएट है? Jainism, Hinduism. Khajuraho Jainism, Hinduism. उपरोक्त सभी तो बिल्कुल नहीं हो सकते क्योंकि ऊपर के दो नहीं है। आंसर चला गया कौन सा? सांची। सांची को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट फिर से बता दे रहा हूं कब? 1989। यहाँ पर जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स थे सारीपुत्र और महामोगलान की अस्थियां रखी हुई है, है ना, सम्राट अशोक ने इसको बनवाया है। तो ये भी चीज यहाँ से याद रखिएगा। फिर जैसे चले गए, खजुराहो के मंदिर का संबंध किस संप्रदाय से है? खजुराहो के मंदिर का संबंध जैनों से भी है, वैष्णव से भी है, शैव से भी है। मतलब इसका आंसर क्या आएगा? ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर जाएगा। तो ये भी फैक्ट यहां से याद रखिएगा। और शतक मार देते हैं फाइनली कि निम्न सुमेलित कीजिए। निराला सृजनपीठ सागर, प्रेमचंद सृजनपीठ चित्रकूट, मुक्तिबोध सृजनपीठ भोपाल और तुलसी शोध संस्थान उज्जैन।
ठीक, करते इसको सेटअप, है ना। कैसे सेट करेंगे बताओ, क्या क्या हो सकता है, किस तरीके से अरेंज किया जा सकता है इसको। ए निराला सृजन पीठ कहाँ पर है ना, ए के सामने आप क्या बोल दोगे तो भोपाल, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा पहले तीन, है ना। फिर इसके बाद आप देखोगे कि प्रेमचंद सृजन पीठ, प्रेमचंद सृजन पीठ आपको कहाँ मिलेगी, प्रेमचंद सृजन पीठ आपको मिलेगी कहाँ, सागर में, है ना, या उज्जैन में या भोपाल में। तो वो हमको सीधे सबको पता है कि प्रेमचंद सृजन पीठ मतलब बी का क्या चले आएगा, बी का चले आएगा फोर। फिर हमसे पूछेगा मुक्तिबोध सृजन पीठ, तो सभी को पता है मुक्तिबोध सृजन पीठ कहाँ पर, सागर में वन। और फिर हमको बोलेंगे तुलसी शोध संस्थान, तो डी का क्या चले आएगा टू, तो थ्री फोर वन टू, तो three four one two, three four one two, three four one two, ये रहा इसका आंसर ये वाला। तो हंड्रेड का आंसर क्या हो गया, सी। ठीक, तो इस तरीके से आपका ये पूरे पूरे जो टेस्ट है आज का हम लोगों ने खत्म कर दिया हंड्रेड क्वेश्चंस। मैंने जितना इस टेस्ट को समझा अभी देख के और इस टेस्ट को सॉल्व करते टाइम कहीं कि मैंने भी सोचे कुछ क्वेश्चंस, मैंने भी कहीं कहीं डाउट करने की कोशिश की कि यहाँ को इसको कैसे करेंगे। तो अगर इस टेस्ट पेपर की बात करूँ, जिसने इस पेपर में 75 प्लस लाए हैं मतलब वो ठीक पढ़ रहे हैं, बढ़िया तैयारी चल रही है। इससे कम जिसके मार्क्स है, क्योंकि पेपर इजी था, आपको यहाँ अगर इससे कम नंबर आए आपको मेहनत करने की बहुत ज़रूरत है। और जिसने इस टेस्ट में 80 प्लस मार्क्स लाए हैं उनकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही है। तैयारी को इसी पेस में रखिएगा, है ना। तो थोड़ा सा समझिएगा, 75 प्लस मार्क्स तो गिरे से गिरी हालत में इस टेस्ट में होने चाहिए थे आपके, 80 प्लस तो मिनिमम। और अगर आपने इसको मेरे साथ सॉल्व भी किया होगा घर पे बैठ के, जो टेस्ट सीरीज नहीं भी दे रहे हैं तो उनको भी इसको 80 प्लस क्वेश्चंस आपको बनने चाहिए थे। पेपर का जैसा MPPSC का लेवल होता है उसी तरीके से हमने क्वेश्चंस लाए थे और आगे भी जो डिस्कशंस है उसमें हम लोग मिलते रहेंगे। और होपफुली आपके पेपर सॉल्व करने का तरीका मैंने आपको जो बताया कि ऑप्शंस पे हाथ रखिए, चारों ऑप्शंस को बार बार मत देखिए, पहले क्वेश्चंस पढ़ के क्वेश्चंस के डायमेंशंस याद करने की कोशिश कीजिए। कहीं ना कहीं अपने आप आपको, आप क्वेश्चन पढ़ोगे, आप डायमेंशन याद करोगे, आंसर आपका दिमाग दे देगा, ऑप्शन को आप ऑप्शन में आपको तुरंत आंसर दिख जाएगा। फिर चारों ऑप्शन पढ़िए, चार ऑप्शन पढ़ के चार ऑप्शन, ऑप्शन में जो आपको सही दिख गया उसको मार्क कर दीजिए। फिर एक बार रिकॉल कर लीजिए ए बी सी डी में से कहीं कोई और ऑप्शन तो नहीं है, और फिर उसके बाद गोला भर के निकल जाइए। ये तरीका होता है प्रीलिम्स के पेपर को देने का। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करिए और लगातार प्रैक्टिस करिए ऑब्जेक्टिव्स की ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, तो मिलते हैं फिर कभी किसी नेक्स्ट क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए बढ़िया शानदार तरीके से। ठीक, और कोई समस्या हो तो आप वीडियो में कमेंट कर सकते हैं कि पेपर सॉल्व करने में क्या समस्या है या कहाँ कहाँ पर किस तरीके से इस पेपर को सॉल्व किया जा सकता है। ठीक रहेगी बातें याद, तो इतना ध्यान रखिए और एक बार ये इसको देख लीजिए थोड़ा सा, ये आपका टेस्ट सीरीज जो चल रही है इसको एक बार देख लीजिएगा, है ना। चलिए तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.